Hey everyone, this is Inder Vikram, welcome to Magnet Brains. तो अब हम शुरू करने वाले हैं अपना सेकंड टॉपिक। सेकंड टॉपिक का मतलब next topic. Writing and city life में Mesopotamia एंड इट्स ज्योग्राफी लगभग कंप्लीट हो चुका है और इस ज्योग्राफी में अब दूसरे एस्पेक्ट्स पे हम आने वाले हैं। हमने लास्ट में डिस्कशन किया था कि क्या रूरल प्रॉस्पेरिटी यानी गांव के लेवल की प्रॉस्पेरिटी, गांव के लोग लेवल की जो संपन्नता है, क्या उसकी वजह से Mesopotamia इतना बड़ा शहर बन गया? नहीं नहीं, कुछ और भी ऐसे एस्पेक्ट्स थे जिनकी वजह से Mesopotamia इतना फ्लॉरिश और इतना प्रॉस्पेरस शहर बनने वाला है। तो आइए देखते हैं वो कौन-कौन सी चीज़ें हैं। सिग्निफिकेंस ऑफ अर्बनिज्म, है ना। तो हमारी जहां बात खत्म हुई थी सेकंड प्रीवियस वीडियो में, उसी से बात लगभग वहीं से शुरू होने वाली। Cities and towns are not just places with large population. शहर सिर्फ वो जगह नहीं है जहां पर बहुत सारे लोग रहते हों, है ना। यानी लोगों का सेटलमेंट शहर हो सकता है, लेकिन सिर्फ शहर लोगों का सेटलमेंट नहीं हो सकता है। ये बात थोड़ा सा समझने वाली है। मतलब जहाँ पे बहुत सारे लोग रह रहे हैं आप कह सकते हैं कि वो शहर है, लेकिन अगर कोई एक शहर है वहाँ पे सिर्फ लोग ही रहते हैं बस, और आप उसको शहर नाम दे दें तो नहीं, वहाँ पर कुछ और एक्टिविटीज़ होनी चाहिए, तब जाके आप उसे एक शहर का दर्जा दे सकते हैं, ठीक है, उसे सिटी में काउंट कर सकते हैं। Urban economies comprise besides food production, trade, manufacturing and services. तो शहरी अर्थव्यवस्था में, अर्बन इकोनॉमिक्स में क्या होता है? So urban economies comprise beside food production, trade, manufacturing and services. यानी शहरी जीवन में खाने को उगाने के साथ में, खाने का उत्पादन करने के अलावा कुछ और एक्टिविटीज हैं, और वो कौन सी हैं? Trade, manufacturing and services. ध्यान रखिएगा, रूरल जो डेवलपमेंट होता है वो फूड प्रोडक्शन से शुरू होता है, लेकिन जैसे जैसे वो City Life की तरफ मूव करेगा वो फूड प्रोडक्शन के अलावा दूसरी एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व होना शुरू हो जाएगा। मैं थोड़ा सा आपको समझा देता हूँ इस प्रोसेस को, ठीक है, कि लगभग लगभग जब सात हज़ार, तीन हज़ार, सात हज़ार साल के आसपास, सात हज़ार से छः हज़ार साल के आसपास जब फूड प्रोडक्शन की एक्टिविटीज़ शुरू हुई थी, या मैं कहूँ एग्रीकल्चर की एक्टिविटी शुरू हुई थी और ह्यूमन सेटलमेंट शुरू हुआ, तो शुरुआत में क्या रिक्वायरमेंट थी? शुरुआत में सिर्फ ये रिक्वायरमेंट थी कि हम अपने आप को सस्टेन करने के लिए सफिशिएंट अमाउंट में फूड प्रोडक्शन कर लें। तो फूड प्रोडक्शन का क्या था, एक प्रेशर था पॉपुलेशन को फीड करने के लिए, ठीक है, पॉपुलेशन को फीड करना है, ये एक मेन रिक्वायरमेंट है।
लेकिन ग्रेजुअली ये चीज आगे बढ़ेगी। एग्रीकल्चर अभी क्यों किया जा रहा है? पॉपुलेशन को फीड करने के लिए किया जा रहा है, लेकिन धीरे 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 जैसे जैसे पॉपुलेशन प्रेशर बढ़ेगा वैसे वैसे एग्रीकल्चरल एक्टिविटी बढ़ेगी। और एक टाइम ऐसा आता है रूरल एरियाज में, या मैं कहूं कि टाउन्स में, ठीक है, एक ऐसी कंडीशन आएगी जब एग्रीकल्चर क्या होगा, सरप्लस होगा, यानी कि the people will start producing more than they consume. अब वो अपने खाने से ज्यादा प्रोड्यूस करने लग गए हैं, तो एग्रीकल्चर क्या होगा, सरप्लस अमाउंट में होना शुरू हो जाएगा। और जैसे ही एग्रीकल्चर सरप्लस अमाउंट में होना शुरू हो जाएगा तो फिर क्या चेंजेस आएंगे, ध्यान रखिएगा। आपके पास जब सरप्लस चीज होगी तो आप उसको ट्रेड की तरफ लेके जाओगे। अब आप एक्सचेंज करोगे कि नहीं करोगे, स्टोरेज करोगे उसको, ट्रेड करोगे उसको, प्लस साथ में जब पॉपुलेशन तो बढ़ी रही है, अब लोग सिर्फ एग्रीकल्चर ही नहीं करेंगे, खेती के अलावा की एक्टिविटीज में भी जाएंगे। बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जो हो सकता है कॉबलर का काम करेंगे, गोल्डस्मिथ का काम करेंगे, ठीक है, यानी डिफरेंट डिफरेंट जो प्रोफेशंस हैं वो प्रोफेशंस भी इमर्ज होने शुरू होंगे। तो ट्रेड, फूड प्रोडक्शन के बाद ट्रेड, अर्बन इकोनॉमी में सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि फूड प्रोडक्शन के साथ साथ व्यापार बढ़ेगा, ट्रेड बढ़ता है, ठीक है, मैन्युफैक्चरिंग एंड सर्विसेज भी बढ़ती चली जाती हैं। आप जिस भी शहर में रहते हैं उस शहर को देखिए, क्या वहाँ सिर्फ खेती होती है? नहीं। आप जिस गांव से बिलोंग करते हैं वहाँ पर चले जाइए, हाँ वहाँ का 90%, more than 90% population, more than 90% people agricultural activity में इन्वॉल्व होगा। लेकिन आप शहर में देखिए, वहाँ पर शायद फूड प्रोडक्शन भी होता होगा, लेकिन फूड प्रोडक्शन के अलावा बाकी सारी एक्टिविटी सबसे ज़्यादा होती होंगी। वहाँ ट्रेडिंग होती होगी, मैन्युफैक्चरिंग होता होगा, सर्विस सेक्टर होगा, ठीक है, तो वो शहर की निशानी है। तो इस तरीके से हम समझ गए कि अर्बन इकोनॉमीज में क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं, व्यापार होगा, मैन्युफैक्चरिंग होगी और सर्विसेज होंगी। अब आप इसी तरफ बढ़ रहे हैं, अब आप यानी कि mesopotamia में आप इसी तरफ बढ़ रहे हैं, तभी तो वो शहर है। The division of labour is a mark of city city life, यानी कि श्रम का विभाजन, डिवीजन ऑफ लेबर जो होता है वो शहरी जीवन का बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट होता है। और अब आप देखेंगे यहाँ पे फूड प्रोडक्शन में कुछ लोग इन्वॉल्व है, कुछ लोग ट्रेड में इन्वॉल्व है, कुछ लोग मैन्युफैक्चरिंग में इन्वॉल्व है, सर्विसेज में इन्वॉल्व है। तो क्या हो रहा है, डिवीजन ऑफ लेबर हो रहा है, श्रम का विभाजन हो रहा है कि एक पर्टिकुलर पर्सन कुछ और कर ले, ठीक है, दूसरा पर्टिकुलर पर्सन कुछ और कर ले। आपको मैं एग्जाम्पल देता हूं डिवीजन ऑफ लेबर का, ठीक है। चलिए दो एग्जाम्पल ले लीजिए। आ, हम सबको कपड़े पहनने का शौक होता है, हम लोग अच्छे अच्छे कपड़े पहनते हैं, तो हम कपड़े खरीदने के लिए कहाँ जाएंगे, हम जाएंगे शॉप में, ठीक है। चलिए आप एक शॉप में कपड़े खरीदने के लिए गए। अब जिस भी शॉप में जाएंगे आप कपड़े खरीदने के लिए, वो शॉप वाला कहीं ना कहीं किसी होलसेलर से कपड़े लेके आता होगा, ठीक है। चलिए, तो होलसेलर, अब आप तो होलसेलर के पास नहीं जाओगे, मान लीजिए अप्रोच भी करते हो, तो होलसेलर कहां से कपड़े लेके आएगा? वो वो किसी न किसी आउटलेट, फैक्ट्री आउटलेट से लेके आता होगा या फैक्ट्री से लेके आता होगा जहां पर कपड़े बनते होंगे। अब फैक्ट्री में जो प्रोडक्शन हो रहा है कपड़ों का, ठीक है, जो कपड़ा बन रहा है, तो वो कहां से लेके आ रहा? फैब्रिक तो कहीं और से मंगाएगा ना वो। अब ऐसा तो है नहीं कि फैक्ट्री में खेती हो रही है और वहीं से तुरंत धागा बन जा रहा है और वहीं से सब कुछ हो जा रहा है, नहीं। तो कॉटन या जो भी डिफरेंट टाइप के फैब्रिक्स हैं, इनकी रिक्वायरमेंट पड़ेगी, रॉ मटेरियल की रिक्वायरमेंट पड़ेगी ना, क्योंकि यहाँ पे तो रॉ मटेरियल प्रोसेस होने वाला है और प्रोसेस होकर फिर आगे चेन में जाने वाला है, ठीक है, जो सप्लाई चेन है। कॉटन कौन ग्रो करेगा? फार्मर ग्रो करेगा, ठीक है। तो इस तरीके से क्या होता है, अब आप देख रहे हैं कि अलग अलग एक्टिविटी जो है वो अलग अलग, एक ही चीज का जो फिनिश्ड गुड है, एक एक फिनिश्ड गुड बनाने के लिए कई लोग उसमें इन्वॉल्व हैं, ठीक है। तो डिवीजन ऑफ लेबर, अब आपके बुक में एक बड़ा बढ़िया सा एग्जांपल दिया हुआ है जो उस जमाने से रिलेटेड है, तो उसको भी एक बार समझ लेना चाहिए यहाँ पे। चलिए, कार्वर है। अभी कार्वर कौन होता है? कार्वर वो पर्सन होता है जो सील बनाएगा, कार्व कार्विंग करेगा, ठीक है। तो सील बनाने का काम कर रहा है ये carver, one who carves out the things, ठीक है, यानी वो पर्सन जो जैसे मूर्तिकार हो गया तो वैसे ही कार्वर हो गया। अब ये कार्वर क्या करेगा, मान लीजिए इसको सील बनानी है, ठीक है, या कोई मूर्ति बनानी है, कुछ भी। अब इसको टूल्स चाहिए, ब्रॉन्ज, सबसे पहले तो इसको मेटल चाहिए होगी। अब वो बेचारा कलाकार है, वो मेटलर्जी का काम थोड़ी जानता है, वो मेटल्स को नहीं जानता है, ब्रॉन्ज चाहिए होगी, ठीक है। अब ब्रॉन्ज भी चाहिए होगी तो वो किसके ऊपर डिपेंडेंट होगा? ब्रॉन्ज टूल मेकर के ऊपर डिपेंडेंट होगा, क्योंकि जो कांसा है, ब्रॉन्ज यानी कांसा, तो कांसे की धातु कोई और बनाता है, क्योंकि कांसे की धातु बनाने के लिए आपको क्या चाहिए? कॉपर चाहिए प्लस टीन चाहिए। कॉपर और टीन का मिक्स मेटल है ना ब्रॉन्ज, तो ब्रॉन्ज टूल मेकर जो है उसके पास जाएगा। अच्छा, ब्रॉन्ज टूल मेकर को भी क्या चाहिए? मेटल्स चाहिए अलग से, कॉपर और टिन भी तो चाहिए। अब टूल मेकर या मैं कहूं ब्रॉन्ज टूल मेकर, वो माइनिंग तो नहीं करता ना, वो किसी और के पास जाएगा जहां से उसको इजीली मेटल्स Available हो जाती हैं, तो वो मेटल बनाने के पास जाएगा, मेटल बनाने वाले के पास में जाएगा। फिर उसको हीट करने के लिए, उसको मेल्ट करने के लिए, यानी कि जो केमिकल प्रोसेस होगी उसको फैसिलिटेट करने के लिए चारकोल और फ्यूल चाहिए होगा, ठीक है। फिर और कार्वर है, अब कार्वर को मान लीजिए मेटल तो मिल गया, अब उसमें मूर्ति में या सील में लगाने के लिए अलग अलग तरीके के पत्थर चाहिए होंगे, कलर्ड स्टोन चाहिए होंगे। तो ये कलर्ड स्टोन कहाँ से मिलेंगे? ये किसी और पर्सन के पास मिलेंगे, तो किसी और जो स्टोन सेलर होगा उसके पास जाना पड़ेगा आपको। तो इस तरीके से डिवीजन ऑफ लेबर हो रहा है, यानी श्रम का विभाजन हो रहा है। और श्रम का विभाजन अर्बन सोसाइटी का एक इंपॉर्टेंट, हालांकि ये रूरल सोसाइटी में भी मिलेगा आपको डिवीजन ऑफ लेबर, लेकिन ये अपग्रेड होता जाता है जैसे जैसे आप शहरी जीवन की तरफ बढ़ते हैं। तो अर्बन इकोनॉमी का एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट हो गया division of labour. Division of labour के अलावा दूसरी इंपॉर्टेंट चीज जो है यहाँ पे वो है social organisation. There must be a social organisation. Social organisation क्या होंगे, यानी अब आप देखेंगे कि जैसे जैसे Urbanisation की तरफ आप बढ़ेंगे वैसे वैसे आपको क्या होगा, ऑर्गेनाइजेशनल स्किल्स भी डेवलप करनी पड़ेंगी। मान लीजिए आपको कोई चीज, अब जैसे फसल ही सफिशिएंट अमाउंट में हो गई तो फसल को, क्रॉप को कहीं ना कहीं स्टोर करना पड़ेगा, ग्रेनरी बनानी पड़ेगी कि नहीं बनानी पड़ेगी, ठीक है। अब आपके पास सफिशिएंट अमाउंट में रॉ मटेरियल आ रहा है, कहीं से फ्यूल आ रहा है, फ्यूल के साथ में मेटल्स आ रही हैं, फिर बहुत सारे जो पत्थर चाहिए आपको, वेरियस स्टोन्स, लैपिस लाजुली है ना, शेल चाहिए आपको, यानी वो जो स्टोन्स कलर्ड स्टोन्स हैं, नीले लाल पीले हरे, जो सील में इस्तेमाल होने वाले हैं, है ना, मूर्ति बनाने में इस्तेमाल होने वाले हैं। तो ये जो प्रीशियस स्टोन्स हैं, वुड, लकड़ी है, है ना, अब इनको पहले तो ट्रांसपोर्ट करना पड़ेगा कहाँ से, अलग अलग जगहों से। किनके लिए, सिटी मैन्युफैक्चरर्स के लिए, जो शहरों में हैं और जो इनको इस्तेमाल करने वाले हैं। तो इनको क्या करना पड़ेगा, आपको स्टोर करना पड़ेगा और ट्रेड करने के लिए ऑर्गेनाइज ट्रेड की रिक्वायरमेंट होगी। तो इनको स्टोर करने के लिए आपको कुछ इंस्टीट्यूशंस बनाने पड़ेंगे ना। तो सोशल ऑर्गेनाइजेशन का मतलब है कि ट्रेड एक्टिविटी को कोऑर्डिनेट करने के लिए, फैसिलिटेट करने के लिए जो छोटे छोटे ऑर्गेनाइजेशंस हैं, ठीक है ना, छोटे छोटे इंस्टीट्यूशंस हैं, इनका भी डेवलपमेंट होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो क्या mesopotamia में ये सब डेवलप हो रहा था? हाँ जी हो रहा था, तभी तो mesopotamia एक डेवलप शहर बन गया, ठीक है। चलिए अब हम बढ़ते हैं आगे mesopotamia में, ठीक है। अब mesopotamia में क्या होता था कि ये जो गांव का इलाका हो गया, ठीक है, जो आसपास के छोटे छोटे विलेजेस होते हैं, किस तरीके से वहां पे अर्बन इकोनॉमी को सपोर्ट किया जाता था mesopotamia में, कैसे वहां की City Life को सपोर्ट किया जा रहा है, नरिश किया जा रहा है, ठीक है, फ्लॉरिश करने में हेल्प किया जा रहा है। तो जो छोटे छोटे विलेजेस होते थे आसपास के, मान लीजिए एक दो तीन चार, ये बहुत सारे विलेजेस हो गए। अब ये जो छोटे छोटे विलेजेस हो गए, ये क्या होता था, ये प्रोड्यूस करते थे बहुत सारा अमाउंट में ग्रेन, अनाज, ठीक है। So grains and other items will be produced, clear है। और अब जरूरत क्या होगी, शहरों में इस अनाज को लेके आया जाएगा। तो दो जरूरतें हैं। सबसे पहला तो ये जो ग्रेन और बाकी दूसरे ईडेबल आइटम्स प्रोड्यूस हो रहे हैं, इनको स्टोर करने की रिक्वायरमेंट पड़ेगी, जरूरत है, ठीक है। क्योंकि अभी मान लीजिए आपको आज की ज़रूरत पूरी हो गई, कल की ज़रूरत पूरी हो गई, लेकिन क्लाइमेटिक कंडीशंस कई बार फेवरेबल नहीं है, ठीक है, या फिर इतना अमाउंट में पॉपुलेशन रह रही है तो ज़रूरी थोड़ी है कि आज की, कल की और चार दिन की ज़रूरत पूरी हो गई, महीनों के लिए खाना इकट्ठा कर रहा है तो उसके लिए आपको स्टोर करना पड़ेगा उसको, और स्टोरेज के साथ साथ प्रॉपर डिस्ट्रीब्यूशन भी करना पड़ेगा, ठीक है।
फूड को तो डिस्ट्रीब्यूट करना ही पड़ेगा नीडी पीपल्स के साथ, ठीक है ना। तो ये एक सिस्टम डेवलप हो रहा है, है ना। अब आप देखेंगे धीरे धीरे डिवीजन ऑफ लेबर और सोशल ऑर्गेनाइजेशन से मैं आपको एक दूसरे एस्पेक्ट की तरफ लेके जा रहा हूं, जहां कहीं ना कहीं आप लिंक कर पा रहे हैं कि पॉलिटिकल सिस्टम इन्वॉल्व होने जा रहा है। डिस्ट्रीब्यूशन, फूड का डिस्ट्रीब्यूशन और फूड का स्टोरेज कौन करने वाला है, कोई ना कोई अथॉरिटी चाहिए होगी कि नहीं, तो यहां पे अथॉरिटी भी आने वाली है। अब देखेंगे आप तो फूड का स्टोरेज हो रहा है और फूड का डिस्ट्रीब्यूशन होगा, तो डिस्ट्रीब्यूशन के लिए कोई ना कोई ऐसी मैकेनिज्म या कोई ना कोई ऐसी अथॉरिटी होनी चाहिए ना। कौन डिसाइड करेगा कि कैसे फूड का डिस्ट्रीब्यूशन होना चाहिए, किन लोगों तक फूड पहुंचना चाहिए, किन लोगों को नहीं पहुंचना चाहिए। ये कुछ ना कुछ रूल्स होंगे, रेगुलेशन होंगे ना। अभी आगे और चीजें क्लियर होने वाली हैं जब आप ये टॉपिक पढ़ेंगे लाइफ इन द सिटी, लेकिन अभी यहां पर हम अदर एस्पेक्ट्स के बारे में बात कर रहे हैं। तो there is a need to coordinate different activity. अब इन स्टोरेज, डिस्ट्रीब्यूशन और ये इन तरह की इन सारी एक्टिविटीज को कोऑर्डिनेट करना पड़ेगा कि नहीं करना पड़ेगा। तो जरूरत है इन अलग-अलग गतिविधियों को नियंत्रित करने की, कोऑर्डिनेट करने की, ठीक है। दूसरी रिक्वायरमेंट क्या है, इतने बड़े लेवल पर स्टोरेज हो रहा है फूड्स का, इतने बड़े लेवल पर डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा है पूरी पॉपुलेशन में, तो कैसे हम ऑथेंटिकेट करेंगे, कैसे हम ये सुनिश्चित करेंगे कि किसको फूड मिल गया किसको नहीं मिला है। इसलिए there is a need to keep the records of the things, चीजों को लिखने की, चीजों को मेंटेन करना है, चीजों के प्रूफ रिकॉर्ड्स रखने हैं। So there was a need of keeping of written records, लिखे हुए रिकॉर्ड्स की जरूरत पड़ने लग गई। तो अब आप देखेंगे कि राइटिंग का सिस्टम भी डेवलप होने वाला है। होपफुली आपको ये सारे एस्पेक्ट्स समझ में आ गए होंगे जो जो मैंने अभी डिस्कस किए, है ना। <clears throat> चलिए एक और एग्जाम्पल बहुत अच्छे से दे देता हूं मैं आपको, example of division of labour और सोशल ऑर्गेनाइजेशन का। एक तो आपने कार्वर वाला देख लिया, एक कपड़े वाला मैंने देख लिया, ठीक है, दिखा दिया आपको। अच्छा, दूसरा एक और बड़ा इंपॉर्टेंट सा है, ये सुंदर सी मूर्ति देख रहे हैं आप, ये अपने जमाने की मिस वर्ल्ड है, ठीक है। मिस वर्ल्ड, अब आप ऐसे देख के भले अंदाजा ना लगा पा रहे होंगे, पर हाँ ये अपने जमाने की मिस वर्ल्ड है, ठीक है ना। तो इनका नाम है मैडम का द वर्का हेड, ठीक है। ये जो इमेज है, इमेज का मतलब ये जो स्टैचू देख रहे हैं आप, ये मूर्ति देख रहे हैं, इनका नाम है वर्का हेड, ठीक है ना। अच्छा, ये कहां पे मिली है? ये मिली है उरुक नाम के शहर में। दो शहर बड़े इंपॉर्टेंट हैं mesopotamia में, एक है उर्क और दूसरा मारी। तो जो उर्क शहर है उसमें ये मैडम जो है, है ना, ये वर्का हेड जो है, ये इनकी मूर्ति मिली। अच्छा, <clears throat> अब इन जो इनका वुमेन का जो हेड है, ठीक है, was sculpted in white marble.
संगमरमर की मूर्ति है भाई साहब। तो ये जो स्कल्प्ट किया गया है, यानी ये जो मूर्ति बनाई गई है, ये भले अभी आपको फोटो में इतनी सुंदर नहीं दिख रही है, लेकिन जब खुदाई की गई थी थोड़ी नाक वाक टूट गई है इनकी खोदते समय, ठीक है, क्योंकि अब समझ रहे हैं आप, आज से लगभग पाँच हज़ार छः सात हज़ार साल पहले की, छः हज़ार साल पहले की बातें हैं ये, है ना। हो सकता है और उसके पहले भी वो रही होंगी, क्योंकि खुदाई तो mesopotamia के इस ज़माने में हुई है, इसके आसपास की एज है वो, मतलब इसके आसपास उसकी एज डिसाइड की जाती है। तो ये मैडम वर्का हेड हैं और इनकी जो, इनका जो फेस है ये वाइट मार्बल का बना हुआ है, है ना। तो शाहजहां तो बहुत बाद में बना के गए सफ़ेद संगमरमर, उस ज़माने में मेसोपोटामियंस ने आ, बना दिया, है ना। तो इनका जो फेस है पूरा वाइट मार्बल का बना हुआ है और ये लगभग तीन हज़ार साल, मतलब इनकी जब आप डेट डिसाइड करेंगे तो थ्री थाउजेंड बिफोर क्राइस्ट के आसपास इसकी डेट निकलती है। World famous piece of sculpture, विश्व प्रसिद्ध मूर्ति का नमूना है ये, ठीक है ना। उस जमाने में देखा जाए तो मार्बल की स्टैचू अपने आप में एक बड़ी बात है, क्योंकि बाद में जब आप रोमन एम्पायर अभी पढ़ेंगे, है ना, तब जाके अगर आप देखेंगे तो वो ठीक है, क्योंकि रोमन एम्पायर तक लिंक हो जाती हैं चीज़ें, बट mesopotamia तक थोड़ा सा एक ऐसी सभ्यता जहाँ पर लोग अभी सीख रहे हैं चीज़ों को, अभी इतने एक्सपर्ट नहीं हुए थे, लेकिन इस लेवल पे स्कल्पचर करना, मूर्ति कला विकसित करना, ये अपने आप में बहुत अप्रिशिएबल चीज़ है, ठीक है। Admired for the delicate modelling of the women's mouth, chin and cheeks. इनके इनकी सुंदरता को निहारिए थोड़ा सा, देखिए वुमेन्स माउथ, इनका चेहरा जो बनाया गया है, ठीक है, इनके चिन्स और इनके जो चिक्स बनाए गए हैं, ठीक है, इनकी जो आंखें हैं इसमें लापिस लाजुली का इस्तेमाल किया गया था। ये लापिस लाजुली जो है ये ब्लू स्टोन होता है, नीले कलर का पत्थर होता है, चमकदार नीले कलर का पत्थर होता है, आप ढूंढ लीजिएगा, ठीक है। इमेज हम आपको यहाँ पे नहीं दिखा पाए लापिस लाजुली की। तो लापिस लाजुली की इनकी आंखें बनी हुई थी और संगमरमर में नीले टाइप के ब्लू स्टोन की जो आंखें लगी हुई थी। इमेजिन करिए कि कितनी सुंदर वो मूर्ति रही होगी वर्का हेड की। और आप देख रहे हैं इसके आंखों के ऊपर एनग्रेविंग्स हैं, थोड़ा सा खुदा हुआ है, ठीक है। व्हाइट शेल का इस्तेमाल किया गया था, सफेद पत्थर का इस्तेमाल किया गया था इसको बनाने के लिए, ठीक है। और ये जो ग्रेविंग्स है, खुदा हुआ पोर्शन है, ऐसा माना गया कि हो सकता है कुछ और दूसरे ऑर्नामेंट्स इनको पहनाने के लिए या दिखाने के लिए इसका इस्तेमाल किया गया हो। तो ये जो बनाया गया ये ये कैसे बनाया होगा? एक स्कल्पचर ने सब कुछ तो नहीं बना दिया होगा। अब आपको डिवीजन ऑफ लेबर का एग्जाम्पल दिया गया है इसमें ना, तो सोशल ऑर्गेनाइजेशन और डिवीजन ऑफ लेबर का, तो ये जो वर्का हेड हैं इनकी मूर्त को मूर्त को बनाने के लिए आपको जो जो चीज़ें इस्तेमाल करनी थी, है ना, जैसे लैपिस लाजुली और क्या नाम है वाइट मार्बल, ये कहीं ना कहीं से तो आया होगा, ठीक है, क्योंकि उस स्कल्पचर के पास सारी चीज़ें नहीं रही होंगी, उसने कहीं से वाइट मार्बल स्टोन मंगाया होगा, कहीं से ब्लू स्टोन मंगाया होगा, कहीं से और शेल मंगाया होगा, ठीक है, इसके बाद फिर उसको बनाना शुरू किया होगा, तो ऑर्नामेंट्स मंगाए होंगे, मेटल्स मंगाए होंगे, तब जाके इतनी सुंदर मूर्त बन पाई। तो आगे बढ़ते हैं हम, अब दूसरे एस्पेक्ट की तरफ चलते हैं, ठीक है। mesopotamia में गुड्स और सिटीज का मूवमेंट, यानी ये चीज आपको कहीं ना कहीं ट्रांसपोर्टेशन से लिंक करने वाली है, ठीक है। Movements of goods into cities, यानी शहर में वस्तुओं का आगमन या हम कहें आना और जाना, मूवमेंट हो रहा है तो मूवमेंट में दोनों चीजें इंक्लूड हो जाती हैं, ठीक है। Movements of goods into cities. Mesopotamia खेती के मामले में तो काफी आगे दिख रहा है आपको, ठीक है, एग्रीकल्चरल प्रोडक्टिविटी में अच्छा खासा आगे है, लेकिन यहां पर खनिज संसाधन, खनिज संसाधन सफिशिएंट अमाउंट में नहीं है। Mesopotamia was not rich in mineral resources. Most of the southern part lacked stones for tool, seals and jewels. तो दक्षिण का हिस्सा जहां पर स्पेशली थोड़ी बहुत खेती हो रही है, है ना, यूफ्रेट्स नदी के चैनल्स की वजह से, प्रॉपर इरिगेशन की वजह से, खासकर इस हिस्से में तो बिल्कुल भी टूल्स वगैरह नहीं थे। स्टोन टूल्स बनाने के लिए जो रिसोर्सेज चाहिए, रॉ मटेरियल चाहिए, वो नहीं थे, ठीक है। सील बनाने के लिए, ज्वेलरी बनाने के लिए जो रिसोर्सेज चाहिए वो नहीं Available थे, ठीक है। Wood obtained from irrigated palm and poplar was not good for making carts, cart wheels and boats. अब वहां पर ऐसा तो है नहीं कि पेड़ भी नहीं थे mesopotamia में। आपने पढ़ा कि नॉर्थ ईस्टर्न पोर्शन जो है वहां पर फॉरेस्टेड एरिया था, तो फॉरेस्टेड एरिया में हाँ आपके पास क्या है, <clears throat> palm, तो पाम के लकड़ी को इस्तेमाल कर सकते हो आप, ठीक है। पॉपुलर भी एक तरीके का वृक्ष है, उसकी भी लकड़ी आप इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन ये लकड़ी इतनी भी मजबूत नहीं है जिससे आप क्या कर सकते हैं, बुलक कार्ट्स बना सकते हैं, पहिए वाली गाड़ी बना सकते हैं, ठीक है, और नावें वगैरह बना सकते हैं। तो आपको मजबूत लकड़ी की रिक्वायरमेंट है जिनकी वजह से आप कुछ ऐसे मूवमेंट करने वाले कार्ट्स बना सकें, व्हील कार्ट्स बना सकें, बोट्स बना सकें, ठीक है। There was no metal for tools, vessels और ऑर्नामेंट्स। ऑब्वियसली बात है, जब मिनरल रिसोर्सेस नहीं है तो मिनरल में ही मेटल्स आ जाती है, तो धातुएं भी नहीं थी जिनकी वजह से बर्तन बनाए जा सकें या ज्वेलरी बनाई जा सके। तो क्या करते थे, Ancient Mesopotamians could have traded their textiles and agricultural produce for wood, copper, tin, silver, good, shell. यानी पुराने प्राचीन मेसोपोटामियन लोगों ने क्या किया होगा, could have traded, संभव है कि व्यापार शुरू किया होगा किन चीजों का, उनके पास सफिशिएंट अमाउंट में टेक्सटाइल वगैरह Available हो जाता था। आपने पढ़ा है कि नॉर्थ में स्टपी जो ग्रास लैंड्स हैं उनकी वजह से बहुत अच्छी सफिशिएंट अमाउंट में ग्रास Available है और वहां पे भेड़ वेड़ भी चरा रहे हैं वो, वूल ऊन सफिशिएंट अमाउंट में Available है, ठीक है।
है ना। तो इनके पास क्या होता था कि टेक्सटाइल सफिशिएंट बन जाता था। तो अभी क्या करते थे कि वो अपना टेक्सटाइल जो है वो ट्रेड करते थे। और दूसरी चीज एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस, खेती भी सफिशिएंट हो रही है, ये तो अभी इतनी देर से हम पढ़ते चले आ रहे हैं तो हमें अब याद हो गया है। तो एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस भी सफिशिएंट था। अब ये इन चीज़ों का, टेक्सटाइल और एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस का ट्रेड करते थे किन चीज़ों के लिए, लकड़ी, तो रिटर्न में लकड़ी ले लेते थे आसपास के जो सिटीज़ हैं उनसे, कॉपर ले लेते थे, टिन ले लेते थे, इन्हीं को मिला के ब्रॉन्ज कांसा बना लेते थे, ठीक है, सिल्वर, गोल्ड, चांदी और सोना, शेल, ठीक है, व्हाइट स्टोन टाइप का होता है वो। तो ये सारी चीज़ें वो कहाँ से मंगा लेते थे, टर्की से मंगा लेते थे और ईरान से मंगा लेते थे और नीचे गल्फ के एरिया से मंगा लेते थे, ठीक है। तो इस तरीके से आप देखेंगे ट्रेड डेवलप हो रहा है, ठीक है, ट्रेड की तरफ हम आगे बढ़ चुके हैं। फिर efficient transport is also important for urban development. जब ट्रेड होगा तो ट्रेड के लिए ट्रांसपोर्टेशन तो चाहिए ही चाहिए। इसके अलावा जब लोग रह रहे हैं तो कहीं ना कहीं लोग घरों में रह रहे होंगे, ठीक है, और गांव और शहर के घरों में अंतर होता है, गांव और शहर की गलियों में अंतर होता है। तो ऑब्वियस सी बात है अब यहाँ पर रोड सिस्टम भी डेवलप होगा। अभी आप आएंगे, जस्ट हम आगे बढ़ते चले जा रहे हैं, ठीक है। तो धीरे धीरे ट्रांसपोर्टेशन जो है वो डेवलप होने वाला है। ट्रांसपोर्टेशन अर्बन डेवलपमेंट का एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है। The canals and natural channels were routes of good transport between large and small settlements. तो इन चीज़ों में यानी ट्रेड करने में ये जो वाटर बॉडीज़ के चैनल्स थे, यूफ्रेट्स और टिग्रिस नदियों के जो चैनल्स थे, ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते थे, ठीक है ना। यानी लार्ज सेटलमेंट और स्मॉल सेटलमेंट के बीच में भी कहीं ना कहीं इनके जो मूवमेंट होते थे उसमें भी हेल्प करते थे, ठीक है। यानी एक छोटा शहर हो गया, मान लीजिए मैं कहता हूँ उर्क नाम का शहर हो गया। अब उर्क नाम का तो ये बड़ा शहर हो गया, इसके आसपास गांव होंगे, छोटे सेटलमेंट्स होंगे, तो इन छोटे सेटलमेंट से उर्क शहर जाने के लिए आपको कुछ ना कुछ चाहिए, चाहे आप व्हील कार्ड का प्रयोग करें, चाहे आप बोट का प्रयोग करें। अगर नदी के थ्रू जाना है तो बोट का प्रयोग करेंगे, रोड के थ्रू जाना है तो आप क्या करेंगे, व्हील कार्ड का प्रयोग करेंगे। तो इस तरीके से होपफुली आपको ये समझ में आ गया, ठीक है। शहरी जीवन को हमने काफ़ी कुछ समझ लिया। दूसरी चीज़ क्या थी, लिखने का, पढ़ने की कला भी यहाँ पे विकसित हो रही थी। तो <clears throat> development of Writing. तो जब हम डेवलपमेंट ऑफ Writing की बात करते हैं, जब हम ये बात करते हैं कि लिखना पढ़ना क्या था, ठीक है, जब हम लिखने पढ़ने की प्रोसेस के बारे में बात करते हैं तो इससे हमारा क्या मतलब है? इससे हमारा मतलब ये है कि mesopotamia के लोग इस लेवल तक डेवलप हो चुके थे कि वो वर्बल लैंग्वेज जो है, लैंग्वेज कैसी है हमने समझ लिया है। जब हम फर्स्ट Chapter पढ़ रहे थे तो उस समय नॉन वर्बल लैंग्वेज थी या वर्बल भी डेवलप हुई थी तो वो अभी विजिबल साइंस के फॉर्म तक एक्सप्रेस नहीं हो पाई थी। लेकिन mesopotamia के लोग क्या थे, जो राइटिंग थी, जो स्क्रिप्ट थी उनकी, ठीक, लिखने की कला थी, लिखने की एक जो विशेष शैली थी, है ना, उसमें उन्होंने अपनी स्पोकन लैंग्वेज को, जो स्पोकन साउंड्स हैं, यानी जो बातें बोलते थे वो, उनको वो साइन के फॉर्म में, कुछ सिंबल्स के फॉर्म में विजिबल रिप्रेजेंट कर सकते थे, विजिबली रिप्रेजेंट कर सकते थे, ठीक है। यानी अब वर्बल लैंग्वेज जो है या जो स्पोकन वर्ड्स हैं, ठीक है, साउंड्स हैं, उनको कुछ सिंबल्स के फॉर्म में एक्सप्रेस किया जा रहा है और यहीं से आप कह सकते हैं कि लैंग्वेज का डेवलपमेंट mesopotamia में हो गया, ठीक है। आप एग्जाम्पल देख सकते हैं, ठीक है, हमें कहाँ से ये चीज़ पता चलती है, हमें एविडेंसेस कहाँ से पता चलते हैं, ठीक है, कि mesopotamia के लोग लिखना पढ़ना जानते हैं। तो हमारे पास बहुत सारे क्या मिले हैं, टैबलेट्स मिले हैं। तो अभी तक आप, है ना, साइंस और टेक्नोलॉजी के फील्ड में नाम सुनते थे टैबलेट जैसे, है ना, आ, कहें डिवाइस का, तो आप पहली बार ये समझ रहे हैं कि आज से 3000 साल पहले mesopotamia के लोग भी टैबलेट का इस्तेमाल करते थे। तो हाँ जी, ये इलेक्ट्रॉनिक टैबलेट नहीं है कि एप्पल और एचपी और डेल के टैबलेट्स की तरह, ठीक है, ये क्ले टैबलेट है, मिट्टी का टैबलेट है, ठीक है, मिट्टी का बना हुआ टैबलेट होता था। तो हमारे पास लगभग 3200 इयर्स बैक सबसे पहले जो एविडेंसेस मिलते हैं, रिटर्न एविडेंसेस मिलते हैं टैबलेट के, ठीक है, उसमें picture like signs and numbers, उसमें क्या है, पिक्चर्स हैं, बहुत सारे कुछ सिंबल्स बने हुए हैं, कुछ नंबर्स लिखे हुए हैं। तो ये है 3200 इयर्स बैक हमारे पास टैबलेट्स मिले हैं। ईच टैबलेट इज 3.5 सेंटीमीटर और लेस इन हाइट, लगभग साढ़े तीन सेंटीमीटर का है ये टैबलेट आपका, ठीक है। इसमें आप देख सकते हैं बहुत सारे साइन बने हुए हैं, ठीक है, बैल का ये एक टैबलेट है, ठीक है, ये एक टैबलेट है जिसका एक कॉर्नर ब्रेक हो गया है, ये एक टैबलेट है जिसमें ग्रेन और फिश, अनाज और मछली बनी हुई है, ठीक है, ये एक टैबलेट है जिसमें कई सारी नाव बनी हुई हैं, नंबर ऑफ बोट्स। तो इस तरीके के हमारे पास बहुत सारे टैबलेट्स मिले हैं। इन टैबलेट्स पर कुछ साइन बने हुए हैं, ये साइन कुछ ना कुछ इंडिकेट करते हैं। क्या इंडिकेट करते हैं, अभी तो शुरुआत हुई है राइटिंग के बारे में, तो हम धीरे धीरे डिस्कस करते हैं इसको, ठीक है ना। There were about 5000 list of ocean fish, ocean and fish, समुद्र बना हुआ है, मछली बनी हुई है, ब्रेड लोफ्स बने हुए हैं, ठीक है, बैल बना हुआ है, यानी रोटी के टुकड़े, ब्रेड के टुकड़े बने हुए हैं वहाँ पे। ये चीज़ें साइन के तौर पर इस्तेमाल होती थी, कुछ ना कुछ कहती थी, ठीक है। तो इस तरीके से टैबलेट्स पर आपको बहुत सारे लिस्ट मिलेंगे। क्लियर है? अभी हम बहुत सारा कुछ डिस्कशन करने वाले हैं, सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी राइटिंग के बारे में।
List of goods that were brought into और distributed from the temples of Uruk. यानी कि ये तो चीज़ें मिली ही हैं हमें इन टैबलेट्स पे, जो 5000 टैबलेट्स आपको मिले हैं इनमें ये साइन तो बने हुए हैं बैल के, ऊँट के, सॉरी बैल के, मछली के, अनाज के, आ, आ, क्या नाम है आपकी बोट के, नाव के। उसके अलावा बहुत सारे ऐसी वस्तुओं की सूची मिली है, लिस्ट ऑफ गुड्स मिली है जिनको लाया गया होगा शहर में कहीं बाहर से, that were brought into और distributed from temples of Uruk. ठीक है, अभी Temples के बारे में बाद में बात करेंगे, Temples तो बहुत डिटेल में डिस्कशन होने वाले हैं। Mesopotamia में अगर कोई चीज़ जानने लायक है सबसे ज़्यादा तो वो टेम्पल ही है, क्योंकि टेम्पल उसका मेन एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट है। ठीक है, जैसे पूरे देश को पार्लियामेंट चलाती है वैसे ही Mesopotamia को टेम्पल चलाती थी। तो उरुक का जो टेम्पल है वहाँ से हमें जो टेबलेट्स मिले हैं उसमें ये लिस्ट है कि कौन सी चीज़ें टेम्पल में लाई गई हैं, कौन कौन सी वस्तुएं लाई गई हैं, कौन कौन सी चीज़ें यहाँ से मंदिर से डिस्ट्रीब्यूट की गई हैं। ठीक है, राइटिंग बिगिन। अब ये तो आपको डेवलपमेंट ऑफ राइटिंग के बारे में पता चल गया। अब लगभग लगभग ये अंदाज़ा आप कैसे लगाएंगे कि कब शुरुआत हुई होगी, क्या नीड महसूस हुई होगी, क्या रिक्वायरमेंट रही होगी कि Mesopotamia के लोगों ने लिखना सीखा। So writing began when society needed to keep records. हमने कुछ ही देर पहले डिस्कस किया था कि जब इतने बड़े लेवल पर आपको एक्टिविटीज़ को कोऑर्डिनेट करना है, स्टोरेज की, डिस्ट्रीब्यूशन की, प्रोडक्शन की, तो ये दिमाग में अचानक से क्या आया ही होगा उनके, बहुत इंपॉर्टेंट सा एक एस्पेक्ट है कि यार क्यों ना इन चीज़ों को रिकॉर्ड किया जाए। इतने बड़े लेवल पर ट्रांजैक्शंस हो रहे हैं तो इनकी ऑथेंटिसिटी भी तो मेंटेन होनी चाहिए। कल को भूल जाए कोई कि किसको क्या दिया था, दूसरा क्लेम करने लग जाए कि हमें नहीं दिया, या किसी की कोई लायबिलिटी है वो उससे डिनाई कर दे लायबिलिटी, मुझे मतलब किसी ने कर्ज लिया था फॉर एग्जांपल, ठीक है, किसी से, अब वो कह दे भाई तुमने कर्ज दिया ही नहीं है, तो कुछ ना कुछ तो एविडेंसेस होनी चाहिए इस ट्रांजेक्शन के। तो जब उन्हें महसूस हुई ये रिक्वायरमेंट कि हमें जो भी ट्रांजेक्शन्स होते हैं इन ट्रांजेक्शन्स को रिकॉर्ड करना चाहिए, तो धीरे धीरे क्या हुआ, लोगों ने राइटिंग प्रोसेस शुरू की, यानी चीज़ों को क्या किया, सिंबल्स के फॉर्म में एक्सप्रेस कर देते थे। मान लीजिए अब कोई दो लोगों के बीच में, ए और बी के बीच में किसी गुड्स को लेके एक्सचेंज हुआ है, हो सकता है उन्होंने कुछ सिंबल बनाया हुआ हो, चलिए अनाज का लेन देन हुआ है तो उन्होंने एक टेबलेट में अनाज का सिंबल बना दिया, ये चीज़ स्टोर हो गई, इसका मतलब हमारे और आपके बीच में अनाज का लेन देन हुआ है। ठीक है, <clears throat> Mesopotamians wrote on tablets of clay, ये हमें क्लियर हो गया। मेसोपोटामियन के जो लोग थे, Mesopotamia सभ्यता के जो लोग थे, वो मिट्टी के क्ले के टेबलेट्स पे लिखते थे। ये एक और एग्जाम्पल आप देख रहे हैं यहाँ पे क्ले टेबलेट का इमेज, ठीक है। तो इस तरीके से कुछ सिंबल्स बने हुए हैं यहाँ पर, ये देखिए कुछ सिंबल्स बने हुए हैं, ठीक है।
ये कुछ कहना चाह रहे हैं। अच्छा साइड क्या है, फॉर्चुनेट साइड क्या है इसका? फॉर्चुनेट साइड तो ये है कि कम से कम इनके पास लिखने की कला थी और इनके साइन पढ़ लिए। लिखने की कला तो हमारे हिंदू जो उसमें है, सॉरी इंडस वैली वाले जो लोग हैं, हमारे इंडस वैली सिविलाइजेशन के लोग हैं, हड़प्पा के जो लोग हैं, सिंधु घाटी सभ्यता के जो लोग हैं, उनके पास भी लिखने की कला थी, बट अनफॉर्चुनेटली हम लोग पढ़ नहीं पा रहे हैं। तो सिंधु घाटी सभ्यता के लोग में जो इन्फॉर्मेशन है वो लगभग टेन परसेंट हमें मिल रही है, नाइन्टी परसेंट तो वो अंधेरे में ही है अभी। बट इसीलिए मैंने कहा कि फॉर्चुनेटली हम चूंकि इनको सबको डिकोड कर पा रहे हैं इसलिए इतना सब कुछ पता है मेसोपोटामियंस के बारे में, ठीक है। हो सकता है हड़प्पा के लोग इनसे भी ज़्यादा एडवांस हैं, बहुत सारी चीज़ों में तो है ही हैं, लेकिन वही है कि एविडेंसेस नहीं मिल पा रहे हैं उसके, उनके एडवांस होने के। चलिए अब इस मिट्टी के टेबलेट में कैसे लिखा जाता था, मिट्टी का टेबलेट किस तरीके से एक रिकॉर्ड बन जाता था, वो हम समझते हैं। So a scribe would wet clay and pat into a size he could hold comfortably in one hand. अब क्या करता था भाई, एक स्क्राइब होगा, वो प्रोफेशनली इस काम के लिए डेडिकेटेड है, उसका जॉब ही यही है कि वो क्या करेगा, वो लिखेगा, रिकॉर्ड्स को मेंटेन करेगा। तो रिकॉर्ड्स को मेंटेन करने के लिए वो क्या करता था, सबसे पहले एक मिट्टी का एक ढांचा बनाएगा, एक वेट क्ले, गीली, गीली मिट्टी का एक ढांचा बनाएगा, ठीक है। अब इस वेट क्ले में क्या करेगा, उसको वो इस तरीके से पैट करेगा, ठोक पीट के ऐसा एक साइज देगा इस तरीके का रेक्टेंगुलर, ठीक है, कि उसको हाथ में कंफर्टेबली पकड़ा जा सके, ठीक है, एक हाथ में, दो हाथ में, किसी भी तरीके से उसको हाथ में पकड़ा जा सके, ठीक है, that he could comfortably hold in one hand, ठीक है, एक हाथ में आसानी से पकड़ सके। He would carefully smoothen its surface with the sharpened end of a reed cut obliquely. अब आप देख रहे हैं यहाँ पे इस जो आपका टैबलेट है, इसके जो किनारे हैं, एजेस हैं, इन एजेस को इस तरीके से कट किया गया है कि ये हाथ में लगे वगे नहीं, शार्प ना रहे एजेस, ठीक है, इसलिए इनको प्रॉपर क्या किया गया, कट किया गया है। तो क्या करता था वो स्क्राइब, वो बहुत केयरफुली, बहुत सावधानी से उसकी चारों जो कॉर्नर्स की सरफेस है उसको स्मूथ करेगा। किससे करेगा, sharp end of a reed. अब एक रीड एक पौधा होता है, सर्च कर लीजिएगा बहुत आसानी से, ठीक है। तो उसको क्या होता है, उसकी लकड़ी जो बनाते थे उसको इस तरीके से काटते थे, एक नाइफ की तरह का है ना, हमारे पास जो पेपर कटर जैसा होता है, तो पेपर कटर का एंड कुछ इसी तरीके से होता है। तो उसको क्या करते थे, इस तरीके से शार्प एंड काट लेते थे। अब इस एरिया से उसको क्या करते थे, धीरे धीरे चिसल करके छील के उसको ऑब्लिकली, है ना, उसको स्मूथ कर देते थे ताकि अब आसानी से पकड़ भी सकें आप, और इनकेस कभी पकड़ते समय, मूवमेंट करते समय आपके हाथों में वो किसी भी तरीके से वो डैमेज ना करे, ठीक है, स्क्रैचेस ना आए। He would press wedge shaped cuneiform signs on to the smooth moist surface. अब इसके पहले कि आपका ये जो क्ले टैबलेट है सूख जाए, तो सूख जाएगा तो फिर गड़बड़ हो जाएगी ना, फिर रिकॉर्ड तो बनेगा ही नहीं। इसलिए इसके पहले कि ये मिट्टी का जो आपका टैबलेट बनने वाला है पूरा वो सूख जाए, उस पर वो स्क्राइब क्या करता था, wedge shape cuneiform, cuneiform signs जो है उकोर देता था, बना देता था। अभी क्या होता है, अब आप यहां पर देख रहे हो बड़े अजीब टाइप के कुछ सिंबल्स बने हुए हैं, इन्हें वेज शेप या इसी को क्यूनिफॉर्म सिंबल्स कहते हैं, ठीक है। क्यूनिफॉर्म ये शब्द आया है क्यूनस, क्यूनस जिसका मतलब होता है वेज, W E D G E। अब आपको मैं अगर समझाऊं, क्योंकि आपको हो सकता है क्यूनिफॉर्म भी नहीं समझ आ रहा होगा और वेज भी समझ नहीं आ रहा हो, तो बड़े आसान शब्दों में समझ लो। कील तो देखी होगी ना, कील इस तरीके से होती है, कुछ ट्रायंगुलर शेप होती है कुछ इस तरीके से, है ना। तो ये इसी आकार के सिंबल्स जो होता था वो यहाँ पे बनाता था, क्लियर है। वेज शेप सिंबल्स बनाता था और इसी वेज शेप सिंबल से वो सब कुछ बना देता था, नाव भी बना देता था, ठीक है, सारी चीजें बना देता था। चलिए, when a record had ceased to be relevant the tablets were thrown away. अब क्या होता था, मान लीजिए कोई रिकॉर्ड है, उस समय मेंटेन किया गया, 10 साल बाद वो रिकॉर्ड रिलेवेंट नहीं रहा, जो भी ट्रांजैक्शन हुए थे वो पर्टिकुलर टाइम के लिए हुए थे, अब वो टाइम निकल गया, दोनों के बीच जो बात हुई थी वो समय भी निकल गया, तो अब वो रिकॉर्ड जो है वो रिलेवेंट नहीं रहा, उसका यूज नहीं था, तो क्या किया जाएगा, उन टेबलेट्स को फेंक दिया जाएगा, ठीक है। Each transaction required a separate written tablets. अब इनमें क्या होता था, अभी ए फोर साइज की फाइल तो है नहीं पेपर्स की, ए फोर साइज के बहुत सारे पेपर्स पेपर हैं, उनको आपने फाइल में लगा के बाकायदा बना लिया, अब आप रख दो, है ना, ले जाके कहीं पे, नहीं ऐसा तो था नहीं। तो अब मिट्टी के टेबलेट में एक बार सूख गया तो दोबारा लिखोगे गड़बड़ हो जाएगा मामला, इसलिए क्या करते थे, हर ट्रांजैक्शन के लिए ये लोग एक सेपरेट रिटर्न टेबलेट बनाते थे, ठीक है। यानी हर एक टेबलेट बनाया गया, एक छोटा सा भी ट्रांजैक्शन हुआ तो छोटा टेबलेट बना लिया, बड़ा ट्रांजैक्शन हुआ तो एक बड़ा टेबलेट बना लिया और उसके अकॉर्डिंग फिर उसको स्टोर करके रख लिया। Because of this tablet we know too much more information about the Mesopotamia than we do about contemporary India. मैंने थोड़ी देर पहले कहा ना आपको कि ये टेबलेट ही हैं जिन टेबलेट की वजह से हम mesopotamia के बारे में इतना कुछ जानते हैं कि mesopotamia के लोग इतने एडवांस थे, एस्ट्रोनॉमी जानते थे, मैथमेटिक्स जानते थे, स्कल्पचर्स थे, आर्किटेक्चर डेवलप था, ठीक है, पॉलिटिकल सिस्टम किस लेवल पर डेवलप था, इकोनॉमिक सिस्टम कितना किस लेवल पर डेवलप था। जबकि कंटेम्प्रेरी इंडिया यानी आज के भारत के बारे में हमारी जो इंफॉर्मेशन है वो बहुत कम है। क्यों बहुत कम है? क्योंकि अगर आप History पढ़ेंगे इंडिया की एंशिएंट, मेडिवल, मॉडर्न तीनों पोर्शन, तो आपको एंशिएंट, मेडिवल, मॉडर्न सिर्फ 10% है, 10 टू 20% है, 80% जो आपकी एंशिएंट History का हिस्सा है जो हड़प्पन से शुरू होता है, उसके आसपास शुरू होता है, उसका आपको पता ही नहीं है। पता का मतलब ये नहीं है कि हड़प्पा का नाम नहीं सुना आपने, आपको हड़प्पा और मोहनजोदाड़ो पता तो है, लेकिन जो कुछ खुदाई में मिल गया सिर्फ उतना ही पता है। हड़प्पन्स की लैंग्वेज आपको अभी तक नहीं पता, और जब तक किसी की लिटरेचर या लैंग्वेज के बारे में नहीं पता होता, उनके साइन, उनके वर्ड्स को, उनके लिटरेचर को, उनकी लैंग्वेज को आप डिकोड नहीं कर लेते हैं, तब तक एक्चुअल उनके बारे में नहीं बता सकते हैं आप। अभी तो आपको ईंटें मिल गई, मोहरें मिल गई, मूर्तियाँ मिल गई, स्नानागार मिल गया, ग्रेट बाथ, तो आपने ऑब्जर्वेशंस इन्फ्लुएंसेस निकाल लिए कि अच्छा ऐसा ऐसा रहा होगा हड़प्पा का समाज, इंडस वैली का सोसाइटी। मैक्सिमम तो आपको पता ही नहीं हो सकता है, क्योंकि कई चीज़ों में एक्सकेवेशंस के मामले में ही ये लोग आगे निकले हैं, इंडस वैली के लोग। तो ये एक रीज़न है कि mesopotamia के बारे में हम इतना कुछ जानते हैं जितना हम बाकी इंडियन सिविलाइजेशंस के बारे में नहीं जानते। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो अभी आपको क्ले टेबलेट के बारे में पता चल गया कि क्ले टेबलेट में ये देखिए जो वेज शेप मैं बता रहा था ना, ठीक आपको कील शेप यहाँ पे वो लेटर्स दिख रहे हैं क्यूनिफॉर्म, तो कुछ इस तरीके से वो लिखते थे और इसी तरीके से वो शेप बना देते थे। चलिए तो ये चीज क्लियर हो गई हमारे पास। अब हम उस स्क्रिप्ट के बारे में बात करते हैं जिस स्क्रिप्ट में वो लिखा जाता था, या वो लैंग्वेज जिन लैंग्वेज के नाम से mesopotamia में, ठीक है, राइटिंग को जाना जाता था, कैसे कैसे वो चेंज हुई। तो लगभग आज से लगभग साढ़े चार हजार साल पहले, ठीक है, by twenty six hundred before Christ, letters हुए cuneiform. C is missing here, cuneiform letters कैसे थे? क्यूनिफॉर्म थे। एंड लैंग्वेजेस सुमेरियन लैंग्वेज, भाषा जो बोली जाती थी वहां पे वो सुमेरियन बोली जाती थी, जैसे हिंदुस्तान में हिंदी बोली जाती है फॉर एग्जांपल, ठीक है, या हिंदुस्तान के अलग अलग हिस्सों में उस क्षेत्र की, ठीक है, तमिल भाषा बोली जाती है, मलयालम बोली जाती है, तो पर्टिकुलर स्टेट में वो लैंग्वेज बोली जाती है। तो वैसे ही mesopotamia में क्या होता था, mesopotamia मैंने आपको पहले दिन जब इंट्रोडक्शन वीडियो दिया था उस दिन उसमें बताया था, mesopotamia का मतलब है दो नदियों के बीच का शहर। अब दो नदियों के बीच का शहर, ये नाम है mesopotamia जो उसको दिया गया। दो नदियों के बीच में शहर तो बहुत सारे होंगे ना, तो अलग अलग शहर जो बसे थे उनमें सबसे पहला जो इंपॉर्टेंट शहर था वो था Sumer, S U M E R, Sumer. Shimer नाम याद है, जिसका जिक्र बुक ऑफ जेनेसिस में था, ओल्ड टेस्टामेंट, बाइबल के ओल्ड टेस्टामेंट में बुक ऑफ जेनेसिस में इस शिमर नाम का डिस्क्रिप्शन था, कहीं ना कहीं मेंशन था ये, तभी तो यूरोपियंस जो है फिर वो लिंक कर रहे थे mesopotamia खोजने के लिए, इतने ज्यादा वो क्यूरियस थे। क्लियर है? तो जब तक सुमेर के लोग यहां पर मेजॉरिटी में रहे और जब तक सुमेरियन कल्चर डोमिनेट था तब तक उस लैंग्वेज को सुमेरियन नाम से जाना जाएगा, ठीक है, और लैंग्वेज क्यूनिफॉर्म ही रहेगी, लिखा इसी तरीके से जाएगा, बट इस लैंग्वेज को क्या कहा जाएगा, सुमेरियन फॉर एग्जाम्पल, ठीक है। जैसे हिंदी है, हिंदी को देवनागरी लिपि में लिखा जाता है, हिंदी लैंग्वेज है और उसकी जो स्क्रिप्ट है, ठीक है, वो क्या है, देवनागरी। चलिए, Sumerian is the earliest known language of the Mesopotamia, क्योंकि पुराने कुछ शहर जो थे उनमें से एक सुमेर था, इसलिए पुराने शहरों के नाम पर ही वहां की लैंग्वेज भी जानी जाएगी। क्लियर है। अब writing was new use not only for keeping records, ठीक है, writing was not use only for keeping records. Writing सिर्फ लिखने के लिए या रिकॉर्ड्स मेंटेन करने के लिए नहीं की जाती थी, उसके अलावा भी उसके कुछ और यूजेस थे, जैसे डिक्शनरीज बनाना, making dictionaries, giving legal validity to loud to hears, land transfers, land transfers, ठीक है। मान लीजिए दो लोगों के बीच में ज़मीन को लेकर क्या हुआ है, ज़मीन के स्थानांतरण को लेकर, लैंड की सेलिंग और बाइंग को लेकर कुछ करार हुए हैं। अब इसको कैसे मेंटेन करेंगे, इसको आप मेंटेन करेंगे क्ले टेबलेट के फॉर्म में, ताकि उसकी एक लीगल वैलिडिटी हो जाए। हाँ, इन दो पर्सन्स के बीच में, ए और बी के बीच में जो है वो क्या हुआ है, ट्रांजैक्शन हुआ है, तो उस ट्रांजैक्शन को, उस लीगल लैंड ट्रांसफर को लीगल वैलिडिटी दे दी जाती थी। Narrating the deeds of kings, Mesopotamia में जो राजा होते थे वो डिफरेंट डिफरेंट एक्टिविटीज़ करते थे, बहुत सारे अलग अलग काम करते थे। अब कोई भी राजा है, उसने पर्टिकुलर मान लीजिए ऑर्डर पास किया या कुछ भी किया है, तो उसके जो काम है, उसकी जो एक्टिविटीज़ हैं, उसको नरेट करने के लिए, पब्लिक को बताने के लिए, ठीक है, क्ले का इस्तेमाल किया जाता था। Changes announced by the kings in customary laws, यानी मान लीजिए एक पिछले दस सालों से कोई एक कस्टम चला आ रहा था, कोई एक रूल चला आ रहा था mesopotamia के सुमेर शहर में। अब नया राजा आया, ठीक है, मान लीजिए एनमार्कर आ गया। अब एनमार्कर जो है ये राजा का नाम है, तो एनमार्कर जो है इसको कुछ लॉ नए बनाने हैं। अब ये क्या करेगा, अब ये करेगा लॉज में चेंजेस। तो लॉज में चेंजेस पब्लिक को कैसे पता चलेंगे, क्ले टेबलेट में हमने लॉ को रिकॉर्ड कर लिया, रिटर्न फॉर्म में रिकॉर्ड कर लिया, तो जो भी चेंजेस बनाए जाते थे, अनाउंस किए जाते थे राजा के द्वारा, वो भी इसमें रिकॉर्ड कर लिए जाते थे। तो राइटिंग सिर्फ लिखने का ही या रिकॉर्ड, मतलब जो राइटिंग रिकॉर्ड करने का ही एक जरिया नहीं होता था, उसके अलावा बहुत सारी चीज़ें होती थी जिनको वो मेंटेन करते थे, एविडेंस के फॉर्म में रखते थे, ठीक है, जैसे डिक्शनरीज, लीगल वैलिडिटी देना लैंड रिकॉर्ड्स को, राजाओं के द्वारा किए गए कामों को, ठीक है, और राजा के द्वारा बनाए जाने वाले या चेंज किए जाने वाले लॉज को। बाय 2400, लगभग 200 साल बाद, ठीक है, 2600 में क्या था, लैंग्वेज तो क्यूनिफॉर्म ही थी और स्क्रिप्ट क्यूनिफॉर्म थी, लैंग्वेज सुमेरियन थी। लगभग 200 साल के बाद क्या होगा, लैंग्वेज जो है सुमेरियन से चेंज हो जाएगी, क्या हो जाएगी, अकेडियन हो जाएगी। क्यों? क्योंकि यहां पर सुमेर के बाद एक दूसरा शहर बहुत इंपॉर्टेंट डेवलप हो जाएगा, अक्कड़।
और सुमेर शहर के रहने वाले लोग सुमेरियंस कहलाते थे, तो अक्कड़ शहर के रहने वाले लोग जो होंगे वो अकेडियंस कहलाएंगे। इसलिए इस लैंग्वेज को भी हम किस नाम से जाने जानेंगे, अब अकेडियन लैंग्वेज के नाम से जानेंगे। होपफुली ये चीज क्लियर हो गई होगी आपको लैंग्वेज से रिलेटेड। चलिए तो आगे बढ़ते हैं। चलिए अभी तक तो क्ले टेबलेट्स के बारे में हमने पूरा डिस्क्रिप्शन समझ लिया। अब सिस्टम ऑफ राइटिंग देखते हैं, यानी सिस्टम ऑफ राइटिंग का मतलब है कि ये जो लिखावट थी, ठीक है ना, ये बेसिकली थी कैसी। So the sounds that a cuneiform sign represented was not a single consonant. अभी तो हम क्यूनिफॉर्म, क्ले टेबलेट ये सब कुछ अच्छे से समझ रहे थे, लेकिन अब ये आपको दूसरा एस्पेक्ट राइटिंग का डेवलप कर रहा है, सिस्टम ऑफ राइटिंग, लेखन कला है कैसी उनकी, बेसिकली आर्ट ऑफ राइटिंग जो है वो कैसी है बेसिकली। तो the sound that a cuneiform sign represented, अब आपको अभी तक मैंने बताया कुछ देर पहले जस्ट कि जो वर्बल साउंड था जिसको वो बोलते थे, उस साउंड को वो विजिबल साइन के फॉर्म में एक्सप्रेस कर देते थे राइटिंग में, ठीक है। इस तरह से उनकी राइटिंग जो आर्ट है वो डेवलप हुई। तो जो साउंड है उसको वो जो क्यूनिफॉर्म साइन में रिप्रेजेंट कर रहे थे, ठीक है, वो होता कैसा था? It was not a single consonant और वॉवल। अगर मैं इंग्लिश की बात करूं मान लीजिए, तो जैसे मान लीजिए आप ए लिखते हैं, ई लिखते हैं, आई लिखते हैं, ठीक है, बी लिखते हैं, सी लिखते हैं, डी लिखते हैं, ठीक है, यानी इंग्लिश में हमारे कॉन्सोनेंट्स वॉवल्स होते हैं। तो ये जो क्यूनिफॉर्म साइन होते थे ये कॉन्सोनेंट वॉवल नहीं होते थे, बल्कि क्या होते थे, बट सिलेबल्स, यानी ग्रुप ऑफ लेटर्स होते थे basically. For example P U T put हो गया, ओ आर और हो गया, ठीक है। तो अब ये क्या है, एक सिंबल वो पर्टिकुलर ग्रुप ऑफ लेटर्स को रिप्रेजेंट कर रहा है, सिलेबल को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है ना। तो क्यूनिफॉर्म साइन कैसी होती थी? क्यूनिफॉर्म साइन में एक अक्षर को रिप्रेजेंट नहीं किया जाता था, बल्कि कुछ अक्षरों का, कुछ लेटर्स का कॉम्बिनेशन होता था वो, ठीक है। अच्छा, thus the sign that a Mesopotamian scribe had to learn ran into hundreds. इस तरीके से अब चूंकि क्या होता था, बहुत जो भाषा लिखनी है, जो चीज़ें एक्सप्रेस करनी है, उनको मान लीजिए किसी डॉक्यूमेंट को ही लिखना है, तो उसमें इस तरीके के बहुत सारे हज़ारों के अमाउंट में लगभग सौ से ज़्यादा साइन हो जाते थे, और इवन इससे ज़्यादा हो जाते थे एक्चुअल में, क्योंकि आपने देखा लगभग पाँच हज़ार ऐसे साइन मिले हैं आपको, ठीक है, जिनको लिखना होता था, जिनको यूज़ करते थे क्ले टैबलेट्स में, ठीक है। इसलिए इसलिए राइटिंग जो होती थी वो सिर्फ एक स्किल क्राफ्ट ही नहीं थी। Writing was not a not only a skill craft but it was more important that it needs enormous intellectual achievement, कि ये बहुत बड़े लेवल पर बौद्धिक अचीवमेंट भी था। क्यों? क्योंकि उस पर्सन को जिसको ये राइटिंग लिखनी होती थी, सोचिए उसकी मेमोरी पावर भी कितनी स्ट्रांग होगी कि उतना उनको इतने सारे सिंबल्स जो है वो याद करने होते थे, इस सिंबल का ये मतलब होता है, ठीक है, इतने सिंबल्स को मिला के ये वर्ड बनता है, ठीक है। तो ये एक इंटेलेक्चुअल अचीवमेंट था mesopotamia का, ठीक है ना।
लिखना पढ़ना और स्पेशली राइटिंग। आगे बढ़ते हैं। <clears throat> अब एक बहुत इंपॉर्टेंट इंटरेस्टिंग सा इंसिडेंट है सिस्टम ऑफ राइटिंग को समझाने के लिए, ठीक है। क्या है कि City Life, शहरी जीवन, व्यापार और लिखना जो होता था, राइटिंग जो आर्ट होती थी, उसके बीच में एक बड़ा अच्छा कनेक्शन था कि राइटिंग कैसे सारी चीज़ों को कोऑर्डिनेट करती थी, City Life को कोऑर्डिनेट करती थी, ट्रेड को कोऑर्डिनेट करती थी। तो इसके लिए एक बड़ी सुंदर सी कहानी बताई गई है आपके बुक में, उसको अपन यहाँ पे डिस्कस करते हैं, ठीक है ना। ये जो कनेक्शन है राइटिंग, ट्रेड और City Life के बीच में, इसको एक लंबी पोयम है, ठीक है, जो सुमेरियन कल्चर में एक बड़ी सेलिब्रेटेड, बड़ी रिनोन्ड पोयम है, उसको उसमें डिपिक्ट किया गया है। इस इंसिडेंट को, इस कनेक्शन को उस पोयम में डिपिक्ट किया गया है, शो किया गया है। ये कहानी किसकी है? ये कहानी है किंग एनमार्कर की, ठीक है। ये क्या था? One of the earliest king of city of Uruk. Uruk का पुराना, यानी कुछ जो पुराने से पुराने राजा थे उनमें से, जो शुरुआती राजा थे उनमें से एक था किंग एनमार्कर। अब होता क्या है कि एनमार्कर जो है इसको उर्क शहर में जो मंदिर है, टेम्पल है, उसको ब्यूटीफाई करना है, उसको और खूबसूरत बनाना है। और इसके लिए उसको किसकी ज़रूरत है? कुछ इंपॉर्टेंट स्टोन्स की, लैपिस लाजुली की रिक्वायरमेंट है, ठीक है, मेटल्स की रिक्वायरमेंट है। तो इन जो चीज़ों की, जो स्टोन्स की, मेटल्स की और भी कुछ चीज़ों की जो रिक्वायरमेंट है एनमार्कर की, इसके लिए वो क्या करता है, अपने एक मैसेंजर को, अपने एक संदेशवाहक को भेजता है एक दूसरे शहर में जहां पर वो चीज़ें सफिशिएंट अमाउंट में Available है। उस शहर का नाम है अराटा, ठीक है। अब किंग किंग एनमार्कर जो है वो इस मैसेंजर को अराटा जाने के लिए कहता है और अपना पूरा मैसेज जो होता है उसको अच्छे से सुनाता है कि तुम सुन लो, ये ये चीज़ें करनी है तुम्हें, तुम अराटा जाओ, वहाँ के रूलर को बोलो कि हमें ये स्टोन चाहिए, आप वो स्टोन दे दीजिए क्योंकि हमें मंदिर में वो सब कुछ लगाना है, ठीक है, हमारे देवता को खुश करना है हमें। चलिए, अब मैसेंजर बेचारा निकलता है वहाँ से, ठीक है। अब उस ज़माने में ऐसा तो है नहीं कि है ना चार्टर्ड प्लेन में बैठे साहब और निकल गए। अब वो ज़माना जहाँ की अभी बैलगाड़ी भी अच्छे से डेवलप नहीं हो पाई है, है ना, धीरे धीरे डेवलप हो रही है, मतलब कुल मिला के, तो ऐसे एरियाज में तो बैलगाड़ी का भी इस्तेमाल नहीं कर सकते क्योंकि उसको पहाड़ों के एरिया से निकलना था, वो पैदल ही निकला। चलिए, अब पैदल निकलता है जब, तो कुछ दूरी सफ़र तय करता है, फिर और दूर सफ़र तय करता है, फिर एक ऐसी सिचुएशन आती है जब उसे पांच पहाड़ियाँ, छह पहाड़ियाँ, सात पहाड़ियाँ क्रॉस करनी पड़ती हैं, ठीक है, और वो इतनी हाइट्स पर चला जाता है कि वो एक शहर पहुंचता है, सूसा नाम का शहर है, जब वो यहाँ पहुँचता है तो यहाँ के लोग उसे इस तरीके से देखते हैं जैसे, है ना, किसी वो मतलब एक इंसान को चूहा दिखता हो, है ना, यानी इतने छोटे दिख रहे थे, वो इतनी हाइट पर पहुँच गया था पहाड़ियों चढ़ते चढ़ते, पहाड़ियों को क्रॉस करते करते। अब बेचारा वहाँ पहुँचता तो है अराटा शहर जब ये मैसेंजर, तो इतना चला हुआ है, इतना थका हुआ है कि उसका जो मैसेज है वो मिक्सअप हो जाता है, ठीक है, उसको चीज़ें याद नहीं रहती हैं। वो वापस आता है एनमार्कर के पास। अब उसको इस तरीके से कई और यात्राएं करनी पड़ती हैं, फिर जाता है अराटा। अब इस तरीके से जब वापस आता है तो एनमार्कर को लगता है कि ऐसे में तो हो चुका काम, अब मैं क्या करता हूँ, जो कुछ भी मेरी डिमांड्स हैं इन डिमांड्स को मैं क्या करता हूँ, रिटर्न कर देता हूँ। तो अब एनमार्कर क्या करता है कि ये सारी जो डिमांड्स जो उसने मैसेंजर को बोली थी उनको वो रिटर्न कर देता है क्ले टैबलेट में, ठीक है, और इस क्ले टैबलेट को उसको देता है, यानी टैबलेट बनवा के उस मैसेंजर को दे देता है, जाओ तुम ये अराटा के राजा को दे देना, वो समझ जाएगा, और उसको मैसेज भी सुना देना अगर तुमको कुछ याद रहता है तो। अब जब अराटा के राजा के पास वो पहुंचता है इस बार फाइनली और क्ले टैबलेट उसको देता है, तो अराटा का जो राजा है वो देखते ही रह जाता है, उसका चेहरा ही देखने लायक रहता है। क्यों? क्योंकि पहली बार वो ऐसी राइटिंग वाली चीज़ें देख रहा था, ठीक है ना, और ये एक आर्ट थी, ठीक है, जो उसके लिए नई थी कंपैरेटिवली अभी। तो जब वो वहां पर पहुंचता है तो इस पोयम का जो एस्पेक्ट है, है ना, ये मैसेज पढ़ने के बाद उस राजा का रिएक्शन, मैसेंजर का जाना, किंग एनमार्कर का ये जो मैसेज है वो देना, ये पोयम भले उतनी अच्छी आ, सही ना हो, उतनी मतलब अच्छे से चीज़ों को एक्सप्रेस ना करती हो, लेकिन इस स्टोरी को, पोएम को पढ़ने के बाद एक चीज़ रियलाइज होती है, ठीक है, कि राइटिंग जो है वो सिर्फ इंफॉर्मेशंस को स्टोर करने के लिए ही नहीं, स्टोरी स्टोरेज के अलावा, इंफॉर्मेशन स्टोरेज के अलावा ये मैसेजिंग के काम में भी आता था, मैसेजिंग के काम में भी आता था, यानी कि जो इंफॉर्मेशंस एक सिटी से दूसरे सिटी में शेयर करनी है तो मैसेंजर्स को इसका पूरा एक लिस्ट दे दिया जाता था क्ले टेबलेट में बना के, और इस तरीके से मैसेजेस भी शेयर हो जाते थे। तो मैसेज भेजने के काम में भी आता था। और इसके अलावा सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो स्टोरी के लास्ट में है कि जब अराटा का किंग उस टैबलेट को देखता है तो उसका चेहरा देखने लायक रहता है, ठीक है ना। क्यों? क्योंकि उस ज़माने में लिखना पढ़ना या इस तरीके का राइटिंग करना ये एक सुपीरियरिटी का भी सिंबल होता था। It was a sign of superiority Mesopotamian urban culture में। यानी अनमार्कर ने कहीं ना कहीं अपनी एक इम्प्रेशन जो है वो छोड़ दी आ, उस अराटा के राजा के आ, दिमाग में, है ना, कि यार आ, जो उर्क शहर का राजा है वो कितना पढ़ा लिखा है, है ना, वो मैसेज भेज रहा है रिटर्न में कि हमें ये चीज़ें चाहिए। इसके अलावा दूसरा एस्पेक्ट जो हमें पता चलता है इस पोएम से वो ये है, it was kingship that organise trade and writing, यानी कि जो राजतंत्र होता था, किंगशिप होता था, जो राजा होता था, वो बेसिकली इन चीज़ों को ऑर्गेनाइज करता था, इन चीज़ों को कंट्रोल करता था। ट्रेड वगैरह में और राइटिंग वगैरह में इन सब का जो कंट्रोल होता था वो किसका होता था, राजा का होता था, <clears throat> किंग का होता था। तो होपफुली आपको ये समझ में आ गया। यहां पर हमने राइटिंग का एस्पेक्ट लगभग लगभग कंप्लीट कर लिया। अब आगे बढ़ते हैं City Life की तरफ, ठीक है। शहरी जीवन कैसा होना चाहिए, ये हमने शुरू किया था रूरल लाइफ से। रूरल लाइफ से हम City Life की तरफ आए। City Life में दूसरा एक एस्पेक्ट हमने रिटर्न का देखा और राइटिंग से जुड़े सारे एस्पेक्ट्स देखे कि कैसी लैंग्वेज थी, क्यूनिफॉर्म थी, वेज शेप थी, ठीक है, सुमेरियन थी या कैडियन थी। इसके बाद राइटिंग का क्या इंपॉर्टेंस था, यूज़ क्या था राइटिंग का, ये हमने वहाँ पे देखा। अब आते हैं उन शहरों की तरफ जिन शहरों का हमने शुरुआत में जिक्र किया था, उर्क का, फिर हम मारी के बारे में भी बात करने वाले हैं। तो चलिए सबसे पहले आपको उर्क शहर के बारे में थोड़ा सा बता देता हूं मैं, ठीक है। तो सबसे पहले तो शुरुआत करते हैं सेटलमेंट से, जो साउथ पार्ट का सेटलमेंट था। साउथ पार्ट का ही सेटलमेंट क्यों कर रहे हैं हम, ठीक है, क्योंकि आपको पता है कि सबसे पहले शहर यहीं पर डेवलप हुए थे। जब हम इंट्रोडक्शन पार्ट में पढ़ रहे थे और आज ज्योग्राफी में भी जब हम पढ़ रहे थे शुरुआत में, तो हमने क्या डिस्कशन किया था कि जो शहरी जीवन है, एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज़ है, उसका बेसिक यहीं से शुरू होगा और बाद में फिर शहर डेवलप होंगे, ठीक है ना। So from 5000 before Christ settlements had begun to develop in southern Mesopotamia. दक्षिणी mesopotamia में, mesopotamia के दक्षिणी हिस्से में जो डेजर्ट वाला हिस्सा था, यहाँ पर क्या होगा, शहरी जीवन धीरे धीरे शुरू होगा। और कुछ पुराने शहर, जो पुराने शहर थे, the earliest cities emerge from some of these settlements, ठीक है ना, वो यहीं पर इमर्ज होंगे। जैसे उर्क के बारे में बात करूंगा तो वो यहीं पर है, जिसका अभी हमने जिक्र किया एनमार्कर का, तो वो उर्क शहर का राजा था, तो वो इसी सदर्न पार्ट में था। चलिए अब धीरे धीरे इन सेटलमेंट्स में जो टाइप ऑफ सेटलमेंट्स थे वो किस तरीके से थे और यहाँ पर शहरी जीवन किस तरीके का था। Those that gradually developed around temples, ऐसे शहर जो मंदिरों के आसपास डेवलप हुए थे, ठीक है, धीरे धीरे। Those that developed as centres of trade, कुछ ऐसे शहर थे जो एक ट्रेड सेंटर के तौर पर डेवलप होंगे। और दूसरे कुछ इंपीरियल सिटीज, यानी पर्टिकुलरली अपने पॉलिटिकल लीडरशिप के लिए जाने जाने वाली सिटीज़ या शहर। तो तीन तरीके के जो शहर हैं उनका हम डिस्कशन करने वाले हैं। तीन तरीके के नहीं, सिर्फ दो तरीके के ही शहरों का डिस्कशन करने वाले हैं mesopotamia में। एक्चुअली तीन तरीके के शहर बसे हुए थे, बट यहाँ आपके बुक में सिर्फ दो तरीके के शहरों का डिस्कशन है। पहला जिनमें Temples या जो Temples के आसपास डेवलप होने वाले हैं, और दूसरा जो ट्रेड सेंटर के आसपास डेवलप होने वाले हैं। एक शहर जिसका अभी हम जिक्र करने वाले हैं वो है उर्क। वो यही शहर था जो मंदिर के आसपास बसा था, और सारा कुछ politics, economy, society, religion, culture, ethics, values, everything is revolving around the temple. मंदिर के आसपास ही सब कुछ घूम रहा है। दूसरा शहर जो है मारी, जिसके बारे में हम बात करेंगे, वो है सेंटर ऑफ ट्रेड। एक ऐसा शहर जो सिर्फ और सिर्फ, जहाँ का पॉलिटिकल लीडरशिप इतना स्ट्रांग नहीं है, लेकिन ट्रेड इतना मजबूत है कि ट्रेड की वजह से वो एक अच्छा अर्बन सेंटर बन के उभरने वाला है। तो होपफुली आपको समझ में आ गया है कि हम क्या अब आगे पढ़ने जा रहे हैं। ये एक टेम्पल है जो mesopotamia में आपको मिलेगा। इन्हें हम जिगुरत कहते थे। क्या कहते थे? जिगुरत कहते थे, यानी मेसोपोटामियन Temples का नाम है ये जिगुरत। और ये इतने इंपॉर्टेंट होते थे कि टेम्पल के नाम पे आप चाहे कुछ भी करवा लो मेसोपोटामियन से, ठीक है ना। राजा वहां की प्रजा को मतलब कहीं का नहीं छोड़ता था टेम्पल के नाम पे, ठीक है ना। Three by twenty four by seven, three sixty five days भी काम करने को पब्लिक तैयार रहती थी टेम्पल के नाम पे। चलिए तो हम यहाँ पे शुरुआत करते हैं और हमारी स्टडी का सेंटर पॉइंट जो रहेगा, जैसा कि हमने डिस, डिस, अभी डिस्कस किया कि Temples और Kings रहेंगे, क्योंकि शहर दो ही जगह विकसित हुए या दो ही तरीके के शहर थे जो ट्रेडिंग में आगे थे या दूसरा जो टेम्पल के आसपास डेवलप हो रहे थे। The earliest known temple was a small shrine made of unbaked bricks. तो जो सबसे पुराने टेम्पल के एविडेंसेस मिल रहे हैं हमें, ठीक है, वो किस तरीके का, एक ऐसा मंदिर है जो कच्ची ईंटों से बना हुआ है, अनबेक्ड ब्रिक से बना हुआ है, ठीक है ना। ईंटें हैं, उनको जब आप बेक करते हैं ना, हमने शायद पहले भी डिस्कशन किया था, मिट्टी की ईंटें बनती हैं, तो अब मिट्टी की ईंटें बनाने के बाद फिर क्या करोगे आप, उसकी बेकिंग करते हो, है ना, और पकाने के बाद वो ईंट इतनी मजबूत हो जाती है कि वो आप अच्छा खासा बड़ा सा घर बना सकते हो, बड़ी सी बिल्डिंग बना सकते हो, और वो एक सॉलिडिफाइड स्ट्रक्चर क्रिएट हो जाता है। बट इमेजिन कि उन्हीं ईंटों का इस्तेमाल किया जाए जो कच्ची ईंटें हों, तो क्या वो इतना मजबूत स्ट्रक्चर बनेगा? ऑब्वियसली इतना मजबूत स्ट्रक्चर नहीं बनेगा। तो इसीलिए अब आप कंपैरिजन करते चले जाइए, ये, ये पार्ट बड़ा इंटरेस्टिंग है अगर आप कंपेयर करके पढ़ेंगे। इंडस वैली सिविलाइजेशन, सिंधु घाटी सभ्यता के लोग पकी हुई ईंटें का इस्तेमाल करते थे, है ना, इसीलिए उनके कंस्ट्रक्शन ज़्यादा मजबूत हैं। चलिए, so the earliest known temple was a small shrine. एक स्मॉल धार्मिक स्थल होता था, छोटा धार्मिक स्थल होता था, श्राइन होती थी जो कच्ची ईंटों से बनी हुई होती थी, अनबेक्ड ब्रिक से बनी हुई होती थी। Temples were the residence of various gods. अब ऑब्वियस सी बात है, मंदिर है तो मंदिर जो होता है वो क्या होता है, किसी न किसी देवता को डेडिकेटेड होता है, ठीक है। तो इसलिए यहाँ के मंदिरों को भी क्या माना जाता था कि देयर आर सर्टेन गॉड्स, कुछ ना कुछ देवता रह रहे हैं। देख रहे हैं आप कितना मैग्निफिसेंट मंदिर बना हुआ है। ये लंबी सीढ़ी जो है वो इस एक एरिया को आ, जो है वो लीड करती है, एक रूम को लीड करती है, फिर ये यहाँ से आगे यही सीढ़ी आगे ऊपर चली जाती है, ये है ना, सबसे टॉप पर प्रीस्ट रहेगा, पुजारी रहेगा, ठीक है। तो मंदिर उनका मान लीजिए किला है, है ना, एक ऐसा किला जहां पर सारी एक्टिविटीज रेगुलेट होती है, जहां से सारी एक्टिविटीज रेगुलेट होती हैं। चलिए, तो temples were the residence of various gods, बहुत सारे देवताओं का स्थल होता था, रहने की जगह होती थी। कुछ दो देवताओं के नाम हमें मेंशन है, ठीक है, मेसोपोटामियन टैबलेट से। मून गॉड, ठीक है, एक देवता का जिक्र मिला है जिसका नाम है उर, और उर जो है वो कौन है? मून गॉड है, चंद्र देवता को उर कहा गया है, ठीक है। और दूसरा जो है, दूसरी कहना चाहिए तो दूसरी जो है वो देवी है इनाना, ये कौन है? Goddess of love and war. अब इतने जिस लेवल पर सेटलमेंट है अभी mesopotamia में, दो ही चीज़ें हो सकती हैं, या तो प्यार मोहब्बत हो सकता है या लड़ाई झगड़ा हो सकती है, ठीक है ना। तो या तो लव होगा या वॉर होगा, ऑब्वियसली बात है, इसीलिए देवी भी डेडिकेट की गई है किस चीज़ के लिए, इधर <clears throat> लव और वॉर। तो एक देवता है चंद्र देवता है, ठीक है, और दूसरी देवी है Inanna, she was the goddess of love and war, ठीक है ना। चलिए, अब ये मंदिर कैसा है, जैसा मैंने कहा कि ईंटों से बना हुआ है, constructed in bricks. Temple became larger over time, धीरे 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 करके टेम्पल बड़े होते चले जाते थे, ठीक है, with several rooms around open courtyards, ठीक है। अब ये आपको ऊपर से दिखाया जा रहा है, अभी आप इसका और इंटरनल स्ट्रक्चर देखेंगे, ठीक है, कुछ और इमेजेस आप सर्च करके जब आप देखोगे, ठीक है, तो कुछ इस तरीके से मिलेगा आपको टेम्पल की, है ना। ये वॉल्स ऐसे बनती थी, इस तरीके से इन और आउट होती हुई वॉल्स मिलती थी, एक ओपन कोर्टयार्ड होता था, आंगन होता था, ठीक है। तो टेम्पल अपना विस्तार करता चला जाता था। Some of the early ones were possibly not unlike the ordinary house, ठीक है, यानी धीरे धीरे मंदिर जो होते थे वो इतने विस्तार कर जाते थे कि वो सामान्य घर की तरह तो नहीं दिखते थे, ठीक है। <clears throat> क्यों? क्योंकि ऑब्वियस सी बात है, सामान्य घर सामान्य लोगों के लिए है, and temple is the residence of God, मंदिर जो है वो खुद भगवान का घर है। Now but temples always had their outer walls going in and out. जैसा मैंने कहा कि कुछ मंदिर में इस चित्र में दिखाना उतना ईजी नहीं है क्योंकि ये कुछ आउटर स्ट्रक्चर आपको शो कर रहा है बस, लेकिन जब आप इंटरनल स्ट्रक्चर देखेंगे तो उसमें क्या होता था, उनकी जो वॉल्स होती थी, आपकी बुक में एक बड़ा बेहतर सा चित्र दिया गया है, उसमें क्या है कि मड स्ट्रक्चर दिखाया गया है। उर्क का एक मंदिर है वो, जिसमें वॉल्स जो हैं, है ना, पहले इस तरीके से वॉल्स हैं, फिर वो अंदर जाती हैं, फिर बाहर की तरफ आती हैं, तो इन एंड आउट एक रेगुलर इंटरवल में, जैसे मान लीजिए चार फीट दीवार बनी तो चार फीट दीवार है, उसके बाद उसको आउटर मूवमेंट दिया गया है, चार फीट आउटर है, फिर उसको आगे ले जाके फिर इन किया गया है। तो इस तरीके से इन एंड आउट है, ठीक है। ऑर्डिनरी बिल्डिंग्स में इस तरीके के स्ट्रक्चर देखने को नहीं मिलते थे, ये सिर्फ मंदिर में ही देखने को मिलता था, जो कि इसको थोड़ा सा अलग बनाता था, इस कंस्ट्रक्शन को थोड़ा सा अलग बनाता था। चलिए, the god was the focus of worship to him और her people brought grain, curd and fish, ठीक है। ऑब्वियसली बात है, देवता है तो उनके लिए कुछ ना कुछ फिर क्या करेंगे, प्रेजेंट्स जाएंगे, गिफ्ट्स जाएंगे, देवता के प्रति आपको अपना सम्मान व्यक्त करना है, है ना। तो देवता की पूजा होती थी और पूजा में किन चीजों को ऑफर किया जाता था, अनाज, अनाज लेके आते थे लोग, अनाज को ऑफर करते थे, समर्पित करते थे, दही, कर्ड और फिश। अब आपको कैसे पता चला, मंदिर का जो फ्लोर है वहां पर आपको मछलियों की जो हड्डियां हैं वो बहुत एक थिक लेयर मिली है, मोटी लेयर मिली है मछलियों की हड्डियों की। खूब मछलियां खिलाई इन्होंने अपने देवताओं को, ठीक है। और इसीलिए एविडेंस के तौर पर आज भी मछलियों की जो हड्डियां हैं वो आपको mesopotamia में एक्सकेवेशंस के दौरान मिलती हैं। The god was also the theoretical owner of the agricultural fields, the fisheries and the herds of the local community. तो दूसरा एस्पेक्ट क्या है इंपॉर्टेंट यहाँ पे, सब कुछ डेडिकेट किया हुआ है इन्होंने, किसको, गॉड को डेडिकेट किया हुआ है ना। आज के डेट में भी आप देखते हैं कई बार कि तेरा तुझको अर्पण, है ना, यानी जो कुछ भी है हमारे पास वो सारा किसके पास है, या सब किस किससे रिलेटेड है, किसको डेडिकेटेड है, देवता को डेडिकेटेड है। तो यहां पर उन्होंने वही कुछ सिमिलर टाइप का कंसेप्ट रखा हुआ है। थ्योरेटिकल ऑनर मतलब प्रैक्टिकली तो लोग उसको यूज कर रहे हैं, है ना, बिहेवियर में, प्रैक्टिकलिटी में तो mesopotamia के लोग उसको इस्तेमाल कर रहे हैं, लेकिन थ्योरेटिकली वो क्या मान के चल रहे हैं कि जितना भी रिसोर्स है हमारे पास, चाहे वो खेती हो, एग्रीकल्चर हो, खेत के मैदान हो, चाहे फिशरीज हो जहां से हम फिशेस लेके आते हैं, ठीक है, हमारे कैटल्स हो, एनिमल्स हो, they all are the property of the gods. वो सब, वो सारी जो है वो प्रॉपर्टी किसकी है, हमारे मंदिर में रहने वाले देवता की है। तो इस तरीके के कुछ माइंडसेट जो है वो वहां पर रखते हैं, ठीक है ना, mesopotamia के लोग मंदिर के लिए रखते हैं। अब समय के साथ साथ क्या हुआ, धीरे धीरे वहां पर कुछ और एक्टिविटीज होनी शुरू होंगी। अभी तक मंदिर क्या था, अभी तक मंदिर जो है वो एक तरीके से थ्योरेटिकली क्या है, सारी चीजों की ऑनरशिप रखता है, प्रोपराइटरशिप रखता है। लेकिन धीरे धीरे क्या होगा, समय बढ़ने के साथ साथ मंदिर में इकोनॉमिक एक्टिविटीज भी शुरू हो जाएंगी, देखिए आप, ठीक है ना। तो processing of produce, food produce और फूड प्रोसेसिंग भी वहां पर शुरू हो जाएगी। मंदिर के कैंपस के अंदर ये लोग करते थे ये सारी activities. For example oil pressing, तेल निकालना है सीड्स से, बीजों से तेल निकालना है तो उनको क्रश करके तेल निकाला जा रहा है, ठीक है। ग्रेन ग्राइंडिंग, अनाजों को ग्राइंडिंग करना है, ठीक है ना, जो भी अनाज है अब आप खेत से निकल के आया, ठीक है, अब वो मोटा अनाज है या कैसा भी अनाज है तो उसको क्या करेंगे, ग्राइंड करेंगे। उसके बाद जैसे मान लीजिए गेहूं है, ठीक है, उसको ग्राइंड करेंगे। तो ग्राइंडिंग ऑफ अनाज, ग्राइंडिंग ऑफ ग्रेन जो होती थी वो मंदिर के अंदर होती थी। स्पिनिंग वूल वगैरह जो निकलता था उनसे, है ना, उसकी स्पिनिंग और वीविंग, उससे जो फाइब फैब्रिक बन रहा है। ये सारी एक्टिविटीज भी क्या होती थी, मंदिर के अंदर ही धीरे धीरे होने लगी, है ना। फिर organiser of the production at a level above the household, employer of merchants and keeper of written records of distributions and allotments, everything. अब आप देख रहे हैं कि धीरे धीरे क्या हो रहा है, पहले तो इकोनॉमिक एक्टिविटीज हो रही हैं, फिर क्या हो रहा है, जो कुछ भी वो एक्टिविटी करते हैं, जो कुछ भी प्रोडक्शन की एक्टिविटी करते हैं, ठीक है ना। इसके बाद जो रिटर्न रिकॉर्ड्स होते हैं कुछ ट्रांजैक्शंस के, वो ठीक है, जो डिस्ट्रीब्यूट हुआ है वहां पे वो सारी चीजें, किसी को कुछ अलॉट हुआ है वो सब कुछ, है ना, ये सारा लिस्ट भी मंदिर के अंदर होता था। और यहीं से सारा प्रोसीजर भी शुरू हो रहा है। कैसे प्रोसीजर शुरू हो रहा है कि पहले तो इकोनॉमिक एक्टिविटी हुई, इसके बाद फिर अब जो कुछ भी फूड प्रोडक्शन हुआ, अब सरप्लस हो गया तो सरप्लस हो गया, मान लीजिए इस बार आ, पिछली बार से ज़्यादा फसल हो गई, अब इसको वो कहाँ स्टोर करके रखेंगे, मंदिर में करके रखेंगे, ठीक है ना। चलिए फिर आ, जो व्यापारी हैं, जो भी कुछ ट्रेडिंग एक्टिविटी करते हैं, तो उन्होंने जिनको एम्प्लॉय किया हुआ उससे रिलेटेड रिटर्न रिकॉर्ड्स हैं, वो भी कहाँ पे रखे रखा जाएगा, मंदिर में रखा जाएगा। तो सारे रिटर्न रिकॉर्ड्स भी मंदिर में रखे रखे जाएंगे, ठीक है। चलो इसके अलावा कोई चीज़ जो है अलॉट की गई है, जैसे अनाज अलॉट किया गया है ज़रूरतमंद लोगों को डिस्ट्रीब्यूट किया गया है, तो उसका भी रिकॉर्ड कहाँ है, मंदिर में रखा जाएगा, ठीक है। Everything everything will be recorded and kept inside the temples. तो कुल मिला के आप देख रहे हैं कि टेम्पल हर एक्टिविटी का क्या हो रहा है, सेंटर बन रहा है। तो टेम्पल आगे जाके क्या होगा, gradually after some time it will become a urban institution, यानी शहर का एक बहुत इंपॉर्टेंट संस्था बन के निकल आएगा, एक इंपॉर्टेंट अर्बन इंस्टीट्यूशन बन के आ जाएगा। यानी कि हर एक एक्टिविटी जो है वो कहाँ से रेगुलेट होने वाली है, टेम्पल से रेगुलेट होने वाली है। तो अभी तक जो है हमने जो पढ़ा वो ये पढ़ा mesopotamia के शहरी जीवन के बारे में, और जो भी पढ़ा वो सब कुछ अच्छा अच्छा था। लेकिन क्या mesopotamia में सब कुछ बेहतर ही चल रहा था? क्या कहीं कुछ भी इतने बड़े लेवल पर सोशल ऑर्गेनाइजेशन है, इतने बड़े लेवल पर डिवीजन ऑफ लेबर है, पॉलिटिकल सिस्टम भी थोड़ा बहुत देख लिया हमने, अभी पॉलिटिकल सिस्टम आप आगे और देखेंगे तो क्या इत, जब इतने बड़े लेवल पर सेटलमेंट होगा तो क्या लोगों के बीच में कभी भी ऐसी सिचुएशन नहीं क्रिएट होगी जब कुछ डिस्प्यूट्स अराइज हो? हाँ, तो अब हम कुछ इश्यूज के बारे में पढ़ते हैं, कुछ प्रॉब्लम्स के बारे में पढ़ते हैं जो mesopotamia के लोग फेस कर रहे थे उस जमाने में। ये प्रॉब्लम्स दो पार्ट में कैटेगराइज की जा सकती हैं। नेचुरल प्रॉब्लम, अंदाजा आपको लग गया होगा कि पूरा का पूरा जो सेटलमेंट है, सुमेर हो, अक्कड़ हो, ठीक है, यानी सुमेरियन कल्चर के लोग हों, अकेडियंस हो, उर्क शहर हो, मारी शहर हो, जो भी हम चर्चा कर रहे हैं, ठीक है, वो कहाँ है, यूफ्रेट्स और टिग्रिस नदियों के बीच में है। दो नदियों के बीच में। mesopotamia का मतलब ही है, कई बार हम समझ चुके, the land between two rivers, है ना। तो mesopotamia जो है दो नदियों के बीच में है।
नदियां हैं, अब ऐसा तो हो ही नहीं सकता कि उस ज़माने में, आज भी नदियां फ्लड तो लेके आती हैं कभी-कभी, तो कई बार ऐसे सिचुएशन हो सकती है कि नदियों में फ्लड हो सकता है, या फिर कई बार इंसान का इंटरवेंशन ऐसा ज़्यादा हो सकता है कि उन नदियों में इंसान ही प्रॉब्लम क्रिएट कर दे, ठीक है, पानी रोक ले, ज़्यादा पानी छोड़ दे, तो इस तरीके की सिचुएशंस क्रिएट हो सकती हैं। तो अब हम उसी एस्पेक्ट को देखने वाले हैं कि उस समय mesopotamia में क्या-क्या प्रॉब्लम्स थी, चाहे वो नेचुरल प्रॉब्लम हो चाहे वो मैन मेड प्रॉब्लम हो, ठीक है। चलिए, so in spite of natural fertility agriculture was subject to hazards. तो जो लोग अपस्ट्रीम पे रहते थे, ठीक है, वो क्या कर सकते थे, पानी को डाइवर्ट कर सकते थे। इसका मतलब क्या हुआ, तो पहली प्रॉब्लम जो यहाँ पे अराइज होके आ रही है वो प्रॉब्लम जो है वो मैनमेड प्रॉब्लम है, ठीक है। मैनमेड प्रॉब्लम क्या है कि अपस्ट्रीम में जो लोग रहते थे, अब ये रिवर हो गई फॉर एग्जाम्पल, तो जब भी रिवर फ्लो होती है देखिए, तो एज पर द टेरेन, वहाँ का जो ज़मीनी ढाल हो या ऊंचाई का इलाका हो, उसके बेसिस पर उसे हम जो है देख रहे हैं यहाँ पे। तो जो ऊपर का हिस्सा होता है जब उस नदी के बहाव का, वो कहलाता है अपस्ट्रीम, और जो निचला हिस्सा होता है बहाव का वो कहलाता है डाउनस्ट्रीम, डाउनस्ट्रीम, ठीक है। अब क्या है, वो लोग जो अपस्ट्रीम में रहते थे यानी नदी के बहाव के ऊपरी क्षेत्र में रहते थे, ठीक है, could divert so much water into their fields. अभी क्या करेंगे, अपने खेतों की तरफ ज्यादा पानी डाइवर्ट कर लेंगे, तो नदी का जो पानी है वो डाइवर्ट हो जाएगा जब मैक्सिमम अमाउंट में दूसरे खेतों की तरफ इरिगेशन में इस्तेमाल हो जाएगा, तो डाउनस्ट्रीम में जो फ्लो है वाटर का, वॉल्यूम है वाटर का, वो तो कम हो जाएगा। अब क्या होगा, डाउनस्ट्रीम वाले क्या कहेंगे, भाई साहब हमें पानी दे दो, यानी कि एक डिस्प्यूट का स्कोप क्रिएट हो गया ना, लड़ाई झगड़े की वजह बना दी इन्होंने। Sometimes they could neglect to clean out the silt of channel. अब पानी तो ले लिया भाई साहब ने कभी-कभी, लेकिन कभी-कभी क्या करते थे कि डाउनस्ट्रीम में क्या करते थे लोग, नदी जब बह के आ रही है तो उसके साथ जो फाइन मड है, जो सिल्ट है, है ना, हमने इसको डिस्कस किया है पहले, तो ये जो सिल्ट है, फाइन मड है, इसको ये लोग साफ नहीं करते थे उन चैनल्स पे। तो क्या होगा, जब ज्यादा सफाई नहीं हो पाएगी तो धीरे-धीरे सिल्ट जमाव हो जाएगा, वहां पे सिल्ट का जमाव हो जाएगा, और जब वो ज्यादा जम जाएगा तो उससे क्या होगा, पानी का जो बहाव है वो ब्लॉक होगा नीचे की तरफ, ठीक है, जिससे भी डाउन स्ट्रीम के लोगों को पानी की समस्या होगी। So the early Mesopotamian countryside saw repeated conflict over land and water. इसलिए mesopotamia के जो लोग थे, अब उनके साथ प्रॉब्लम क्या हो जाती थी कि बेचारे लड़ाई झगड़ा सिचुएशंस बनी रहती थी, है ना।
लड़ते झगड़ते रहते थे इन सिचुएशंस को लेके, ठीक है। अभी हम और देखते हैं, नेचुरल भी देख लें, इसके बाद झगड़े पे चलते हैं कि क्या झगड़ा हो रहा था। In spite of natural fertility, यानी कि प्राकृतिक जो उपजाऊपन है उनका, नेचुरल फर्टिलिटी है, उसके बावजूद भी, ठीक है, एग्रीकल्चर वो सब्जेक्ट टू हैजार्ड, यानी जो खेती है वो खेती कहीं ना कहीं नुकसान हो जाती थी, ठीक है। क्यों? Too much water in the natural outlet channels of Euphrates would flood the crop. कभी कभी, अब ये नेचुरल की हम बात कर रहे हैं, नेचुरल रीजन, नेचुरल कॉजेज की बात कर रहे हैं ना, तो नेचुरल कॉजेज में नदी है, रिवर है, तो रिवर कभी ना कभी तो ऐसी सिचुएशन लेके आएगी कि फ्लड हो, है ना, फ्लड वाली सिचुएशन क्रिएट हो। तो ये क्या होता था, कभी कभी जो नेचुरल आउटलेट्स होते थे यूफ्रेट्स रिवर के, वहाँ पर फ्लड की सिचुएशन होती थी, वाटर लेवल बढ़ जाता था, मे बी थोड़ा बहुत रेन हो गई, बारिश तो हो गई, ठीक है, तो इसकी वजह से कभी कभी क्या हो जाता था कि फ्लड होती थी। अब उस फ्लड की वजह से जो क्रॉप होती थी वो पूरी की पूरी नष्ट हो जाएगी, पानी भर जाएगा फसलों में, ठीक है। Some time they would change course together, कभी कभी ऐसी सिचुएशन हो जाती थी कि नदी अपना जो रास्ता है वो चेंज कर लेती थी, ओवर अमाउंट ऑफ, या हम कहें पानी का वॉल्यूम ज़्यादा होने की वजह से। ऐसा अक्सर होता है कि जब पानी का वॉल्यूम एक लेवल से ज़्यादा होता है तो नदी जो होती है वो अपना कोर्स चेंज करती है। As per the archaeological records, villages were periodically relocated in Mesopotamian history. हमारे पास क्ले टेबलेट्स में हमारे पास एविडेंसेस हैं, ये लिखा हुआ है, ठीक है, ये चीज़ डिकोड की गई है उसमें पढ़ के कि कई बार ऐसी सिचुएशन आई है जब mesopotamia में, mesopotamia के इतिहास में जो शहर हैं, इन शहरों को क्या किया गया है, रिलोकेट किया गया है, एक जगह से दूसरे जगह पर शिफ्ट किया गया है। क्यों? पानी का अमाउंट या पानी के खतरे की वजह से, ठीक है। तो नेचुरल प्रॉब्लम देख ली हमने, मैनमेड प्रॉब्लम देख ली हमने, ठीक है ना। अब जो झगड़े हो रहे हैं, है ना, तो उसकी वजह से सिचुएशन कैसे चेंज हो रही है, है ना। देखिएगा हर एक चीज़ कहीं ना कहीं रिलेटेड है, है ना। अब इन वॉरफेयर सिचुएशंस में, इन झगड़े वाली सिचुएशंस में भी कुछ लोग हैं जो थोड़ा सा लीडरशिप क्वालिटी शो करेंगे, लीडरशिप क्वालिटी शो करेंगे तो वो बहुत सारे लोगों को अपना फॉलोअर्स बना सकते हैं और इस तरीके से राजा बनने का या पब्लिसिटी, जो पब्लिसिटी है वो गेन करने का उनके पास एक बहुत गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। So continuous warfare in the region, उस पर्टिकुलर क्षेत्र में लगातार लड़ाई झगड़े की जो सिचुएशन है जब वो क्रिएट हो रही है तो उसमें कुछ लोग हैं, ठीक है, जो चीफ हैं वो इमर्ज विक्टोरियस, यानी जैसे मान लीजिए ये गांव हो गया, ये एक गांव हो गया, ये एक गांव हो गया, या मैं कह दूं ये एक शहर हो गया, ये दो गांव को मिला के चलिए आप एक शहर बना दीजिए। तो ये जो शहर का इलाका है, इस शहर को कोई ना कोई तो होगा जो कमांड करता होगा, क्योंकि हमने पहले ही पढ़ लिया है कि अब यहाँ पर दो तरीके के लोग हैं, पहले वो जो कोऑर्डिनेशन करते हैं सारी एक्टिविटीज में और दूसरे वो जो सिर्फ फॉलो करते हैं। तो जो कमांड कर रहा है, चीफ है, ठीक है, वो ऑब्वियस सी बात है कुछ लोगों के हेल्प से इस तरह की वॉर की एक्टिविटी को जीतेगा, ठीक है। So that chief will emerge victorious, वो विजेता हो जाएगा। और अब वो क्या करेगा, distribute the loot to oblige the followers. अब वो जितने लोगों को अपने साथ में लेके उस वॉरफेयर में इंक्लूड था, इस झगड़े में इंक्लूड था, उनको वो अपने साथ जो चीज आई है, जो फायदा हुआ है, जो लूट मिली है, उसको वो डिस्ट्रीब्यूट करेगा, ठीक है, एज अ ऑब्लिगेशन कह सकते हैं आप, ठीक है, एज अ उनको फैसिलिटेशन कह सकते हैं आप, ताकि उनका कॉन्फिडेंस और गेन करे, वो उनका सपोर्ट और ज़्यादा से ज़्यादा मिले, ठीक है ना। <clears throat> चलिए, इसके अलावा और क्या होता था, इसके अलावा अपने फॉलोअर्स को तो वो जहां लूट का सामान देते थे या लूट शेयर करते थे, दूसरी तरफ जिन लोगों को उन्होंने डिफीट किया है उनको वो प्रिजनर्स भी बनाते थे, ठीक है, उनको वो इम्प्रिजनमेंट कर देते थे, उनको वो जेल में डाल देते थे। और इसके अलावा उनको as a servant, as a नौकर एम्प्लॉय भी करते थे बहुत सारी एक्टिविटीज में। और इससे क्या होता था, इससे धीरे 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 उनका इन्फ्लुएंस बढ़ता था। ये सारा काम करके वो चीफ जो है उस पर्टिकुलर शहर के, वो क्या कर रहे हैं, वो अपना इन्फ्लुएंस बढ़ा रहे हैं। तो आप देख रहे हैं कि जो कॉन्टिन्यूअस वॉरफेयर है वो कहीं ना कहीं कुछ लोगों को नुकसान पहुंचा रहा है और कुछ लोगों को वो फायदा भी पहुंचा रहा है, ठीक है। अब in time victorious chief began to offer precious booty to the, it should be gods, ठीक है, टू गॉड्स। अब जो लूट का सामान होता था, बूटी का मतलब है यहाँ पे जो संपत्ति मिलती थी उनको, जो लूट का सामान होता था, ठीक है, जो लूट से उन्हें वेल्थ अचीव होती थी, तो धीरे धीरे जो विजेता चीफ होते थे कबीलों के, शहरों के, गांवों के, वो क्या करते थे, इस कीमती लूटे हुए सामान को देवताओं को अर्पित करते थे, ठीक है, क्योंकि ये मानते थे कि देवताओं के ही कृपा से जो है वो एक्टिविटी हो रही है। आपने देखा कि इनके लिए मंदिर में एक डेडिकेटेड देवी ही हैं, है ना, Inanna, goddess of love and war, यानी कहीं ना कहीं वॉर को ये अब एक बहुत इंपॉर्टेंट एक्टिविटी के तौर पे ले रहे हैं। तो जितना ज़्यादा इनाना को ये ऑफरिंग्स देंगे, ठीक है, उतना ज़्यादा उसकी ब्लेसिंग मिलेगी और उतना ज़्यादा वो कहीं ना कहीं वॉर में हेल्प करेगी इनके। ब्यूटिफिकेशन ऑफ Temples, मंदिरों की सुंदरता बढ़ाने में उस संपत्ति को खर्च किया जाता था। They would send man and to fetch find stones and metals, ठीक है। तो अब क्या करेंगे वो, मंदिरों को और सुंदर बनाने के लिए फिर लोगों को यहाँ वहाँ भेजा जाएगा, दूसरे शहरों में भेजा जाएगा, ताकि जो कीमती पत्थर हैं, प्रीशियस स्टोन्स हैं, वो मिले, ठीक है, वो ज़्यादा से ज़्यादा वो लेके आए, मेटल लेके आए, ताकि मंदिरों की और सुंदरता बढ़ाई जा सके। Organize the distribution of temple wealth in an efficient way to accounting for things that come in and went out. इसके अलावा <clears throat> उसमें क्या किया जाएगा, अब टेंपल में जिन चीज़ों को, जिन वेल्थ का डिस्ट्रीब्यूशन होता है उसका रिकॉर्ड भी मेंटेन किया जाएगा। This give the king high status and the authority to command the community. और इस तरह से धीरे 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 mesopotamia में पॉलिटिकली भी आप देखेंगे, mesopotamia के उरुक शहर में, क्योंकि हम जो बात कर रहे हैं वो उरुक शहर की बात कर रहे हैं, धीरे धीरे उरुक शहर में पॉलिटिकल जो सिस्टम है वो किस तरीके से कंसोलिडेट होता चला गया, ठीक है। यानी ये सारी एक्टिविटी करके राजा क्या है, राजा अपने आप को इस पोजीशन में और स्टैब्लिश कर रहा है कि वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को कमांड कर सके या कम्युनिटी के लोग जो है उसे क्या कर सके, एक्सेप्ट कर सके एज रूलर, ठीक है। Leaders encourage the settlement of villagers close to themselves. Uruk शहर में ये आप देखने को पाएंगे कि वहां पे जो उरुक तो मेन शहर हो गया, मेन सिटी हो गई। अब उर्क का जो राजा है वो लोगों को मोटिवेट करेगा। किस बात के लिए मोटिवेट करेगा कि गांव के शहर के आसपास गांव के सेटलमेंट्स हों, ठीक है। क्यों? इससे कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ इंटर रिलेशन जुड़ा हुआ है, क्या है वो निकल के आएगा। So leaders encourage the settlements of villagers close to themselves. तो लीडर्स हमेशा चाहते थे कि गांव के जो लोग हों वो आसपास ही बसें, शहर के, मुख्य शहर के आसपास बसें। तो उर्क शहर में भी ये पैटर्न आपको देखने को मिलेगा कि शहर के आसपास, मुख्य शहर के आसपास छोटे छोटे गांव सेटल्ड हैं। क्यों? To be able to get an army together, जब भी जरूरत पड़ेगी तो sufficient amount of people that king can get to fight the war, यानी जब भी जरूरत पड़ेगी तो क्या होगा, पर्याप्त संख्या में लोग मिल जाएंगे, मैन पावर मिल जाएगी राजा को, ताकि वो अपनी सेना बना सके और युद्ध लड़ सके और जीत सके। People would be safe in close territory. इसके साथ साथ दूसरा रीजन क्या होगा, सेफ्टी भी मेंटेन की जा सकती है, ठीक है। यानी कि लोग जब क्लोज प्रॉक्सिमिटी में रहेंगे आसपास तो वो ज्यादा सेफ महसूस करेंगे। As the city was growing, it was protected by a defensive wall like in Uruk. अब उर्क में एक और चीज देखने को मिलती है कि ये जो उर्क शहर था इसके चारों तरफ क्या है, एक डिफेंसिव वॉल क्रिएट की गई थी, ठीक है। तो जैसे जैसे शहर का विकास होता था वैसे वैसे उस शहर को एक रक्षात्मक दीवार से ढक दिया जाता था, एक डिफेंसिव वॉल से कवर कर दिया जाता था, ठीक है ना। अब ये कैसे हमें पता चल रहा है, क्योंकि आप देखिए हमारे पास ये जितनी भी चीजें डिस्कस की जा रही हैं they all are based on evidences. तो इतने सारे जो मिट्टी के टेबलेट मिल रहे हैं आपको, इलेक्ट्रॉनिक वाले नहीं है ना, तो उन सारे टेबलेट्स में यही सब कुछ लिखा हुआ है जो कहानी आपसे मैं शेयर कर रहा हूं। तो लगभग 3000 बिफोर कॉमन एरा लगभग उर्क जो था वो 250 हेक्टेयर में फैला हुआ था, ठीक है। और इसके बाद dozens of small village were deserted, ठीक है। अब धीरे धीरे जैसे जैसे उसका विकास हो रहा था तो इसको बसाने के लिए लगभग लगभग दर्जनों जो गांव थे उनको रिहैबिलिटेट किया गया, पुनर्स्थापित किया गया, वहां से नष्ट किया गया एक तरीके से आप कह सकते हैं। तो कई सारे गांवों की कुर्बानी देके उर्क शहर का एक्सपांशन हो रहा है। और 2800 लगभग 200 साल के अंतर में ही आप देख रहे हो क्या है, उर्क जो है लगभग जस्ट जस्ट डबल के आसपास जो है वो ग्रो कर रहा है, 400 हेक्टेयर में एक्सपैंड हो चुका है, ठीक है ना। अब इन शहरों में जब ज्यादा एक्सपेंशन होता था, ठीक है, तो लीडर और क्या कर रहा है, war captives and local people were put to work for temple and directly for the rulers. तो अब अथॉरिटी बढ़ा रहा है राजा झगड़े कर करके, युद्ध जीत जीत के, तो वो क्या कर रहा है, वो वॉर कैप्टिव्स यानी जो डिफीटेड लोग थे, युद्धबंदी थे, उनको प्लस लोकल लोगों को अपने काम में लगा रहा है, मंदिर के काम में लगा रहा है और डायरेक्टली अपने काम में लगा रहा है। तो कुल मिला के आप ये कह सकते हैं कि मंदिर भी राजा ने भले एक तरीके से अपने आप को सिंबॉलिक राजा बनाया है, है तो मंदिर का ही रिप्रेजेंटेटिव, तो लोग राजा के लिए भी काम कर रहे हैं, तो डायरेक्टली वो अपने काम के लिए भी अपॉइंट करता था या फिर मंदिर के काम के लिए अपॉइंट करता था, ठीक है। यानी कुछ ऐसी सिचुएशन आम के आप मान के चलिए कि लोग, जैसा मैंने थोड़ी देर पहले जिक्र भी किया था कि 24/7 भी उनको वर्क में एम्प्लॉय करके रखा जाता था, 365 डेज तक उनको वर्क में एम्प्लॉय करके रखा जाता था, लेकिन खाने पीने की चीज़ें भी उनको दी जाती थी। Those who were put to work were paid rations, जिन लोगों को काम करवाया जाता था उनको राशन भी दिया जाता था। अब आपको कैसे पता चला कि राशन दिया जाता था, आप क्वेश्चन कर सकते हो, है ना। तो हमारे पास मंदिर से जो क्ले टैबलेट मिले हैं, इन क्ले टैबलेट में लोगों की लिस्ट है, ठीक है। मान लीजिए एक क्ले टैबलेट है, अब इस क्ले टैबलेट में एक टैबलेट में बाकायदा लिस्ट लिखी हुई है, ठीक है, कि मोहन आया है, 22 घंटे काम किया है, ठीक है ना, तो मोहन को एक काम करो, 5 किलो चावल दे दो, ठीक है ना। तो जिन लोगों को जितना भी अनाज दिया गया है और कपड़े दिए गए हैं, ठीक है, 5 किलो अनाज के साथ एक काम करो, एक शर्ट भी दे दो, बहुत देर से काम कर रहा है, बहुत दिनों से काम कर रहा है, ठीक है ना। तो अनाज भी दिया जाता था और कपड़े भी दिए जाते थे और उन सब की लिस्ट जो है वो मेंटेन की जाती थी क्ले टेबलेट में, मंदिर में जो रखे रहते थे। It has been estimated that one of the temples took 1500 man working 10 hours a day for 5 years. लगा लो अंदाजा, मैंने अभी कहा कि कितना लंबा जो है वो एक वर्क ड्यूरेशन होता था, लोग डेडिकेटली काम करते थे मेसोपोटामियन किंग्स के लिए। तो एक क्ले टेबलेट में ये एविडेंस है जो यहाँ पे आपको शो किया जा रहा है, ठीक है, कि ऐसा एस्टिमेट किया जा रहा है कि एक मंदिर बनने के लिए, ठीक है, लगभग 1500 आदमी जो है वो 10 घंटे 5 सालों तक काम कर रहे थे। गुणा भाग कर लीजिए और लगा लीजिए कि कितने अमाउंट में वर्क लोगों के ऊपर हुआ करता था। Around 3000 before common era bronze tools came into uses in Uruk. अब धीरे धीरे उर्क जो शहर है जैसे जैसे एक्सपेंशन कर रहा है वैसे वैसे वहां पर लोग क्या हैं, ब्रॉन्ज का इस्तेमाल करना शुरू कर रहे हैं, यानी पत्थर से, स्टोन से ब्रॉन्ज की तरफ मूव करते जा रहे हैं। वैसे भी ये जो सिविलाइजेशन है ये ज़्यादातर आप जब पढ़ेंगे तो इसका कुछ हिस्सा ब्रॉन्ज एज सिविलाइजेशन की तरफ जा रहा है, ठीक है ना। तो ब्रॉन्ज एज का मतलब जब लोगों ने कांसे का इस्तेमाल करना शुरू कर दिया था, तो उर्क शहर में भी अब कांसे का इस्तेमाल होने लग गया है, ठीक है। Architects learn to construct brick columns. अब यहाँ पर जो कामगार लोग हैं, आर्किटेक्ट्स हैं, जो घरों को डिजाइन करते हैं, वो लोग क्या सीख रहे थे, धीरे धीरे घर बनाने के लिए जो है वो ईंट के कॉलम लगाना सीख रहे थे, क्योंकि अभी तक क्या होता था कि वुडन कॉलम्स इस्तेमाल किए जाते थे, और ये जो वुडन कॉलम्स होते थे ये अब जो घर मजबूत बन रहे हैं mesopotamia में, या जो थोड़ा बड़े घर बन रहे हैं, इवन Temples वगैरह में ये जो वुडन कॉलम है ये पॉसिबल नहीं होता था उसका वेट सह पाए, और होता मतलब एक रिस्क होता है कि मान लीजिए कुछ समय के बाद डिमोलिश हो सकता है स्ट्रक्चर। इसलिए अब क्या कर सकते हैं, अब आप उस बड़े घर को सपोर्ट करने के लिए ब्रिक कॉलम यानी कुल मिला के ईंटों वाला पिल्लर खड़ा कर सकते हैं। पहले लकड़ी के ऐसे खंबे जैसे खड़े कर दिए जाते थे, पिलर जैसे खड़े कर दिए जाते थे रूफ को सपोर्ट करने के लिए, लेकिन अब ब्रिक कॉलम्स जो है बनाए जा रहे हैं। Another technological landmark was the potter's wheel, ठीक है। अब धीरे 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 पॉटर्स व्हील, जो कुम्हार का वो चाक होता है, पहिया होता है जिसमें वो बर्तन बनाता है, तो ये एक लैंडमार्क इवेंट भी देखने को मिलेगा आपको अब उर्क शहर में। तो इस तरीके से देख रहे हैं उर्क शहर धीरे धीरे बड़ा डिस्क्रिप्शन की तरफ जा रहा है। एक और इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है, वो है सील, क्योंकि कुछ जो क्ले टैबलेट के अलावा इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन हमें मिल रही हैं वो सील से भी मिल रही हैं, मोहरे मोहरों से भी मिल रही हैं, ठीक है। सील, सील का मतलब मोहर, बहुत सिंपल चीज है, आपने स्टैंप देखे होंगे जो आजकल मॉडर्न टाइम में हम लोग इस्तेमाल करते हैं, पेपर्स में लगते हैं, ठीक है, कुछ वैसे ही पुराने जमाने में भी। सो, भारत में अर्ली जो है stone seal were stamped, stone seal were stamped. तो भारत में भी हमारे पास एविडेंसेस है, हड़प्पा के बारे में जो कुछ भी पता है वो पत्थर की सील से ही पता है। अगर सील नहीं मिलती तो शायद आपको जो कुछ भी इंफॉर्मेशन है वो भी नहीं होती। तो भारत में हमारे पास एविडेंसेस है पुराने आ, सील के। अब भारत में जो सील है वो ज्यादातर स्टोन सील है और वो स्टैंप की जाती थी, ध्यान रखिएगा, ठीक है। यानी एक सील है और वो एक क्ले में, किसी वेट वेट क्ले में स्टैंप कर दी जाती थी। जैसे आज के डेट में एक स्टैंप होती है आपके पास और आप इंक लेते हो, इंक में उसको पहले जो है वो है ना लगाओगे, इसके बाद जब इंक का इंप्रेशन बनेगा तो उसको पेपर में कहीं पर भी आपने लगा दिया और वो एक इंप्रेशन बन गया। तो एक्चुअली क्या है, इंक और स्टैंप दो अलग अलग चीजें हो गई। लेकिन mesopotamia में क्या है, इस तरह के स्टैम्प सील नहीं, हमारे पास सिलेंड्रिकल स्टैम्प मिल रहे हैं mesopotamia में। mesopotamia में सिलेंड्रिकल स्टोन सील्स मिल रहे हैं, ये देखिए आप, सिलेंड्रिकल स्टोन टी जो है वो इक्विपमेंट्स आपको मिल रहे हैं, ठीक है। चलिए, अब ये स्टोन क्या होता था, इनको पियर्स किया जाता था, ठीक है, पियर्स डाउन द सेंटर, और इसमें एक स्टिक फिट कर दी जाती थी ताकि ये रोलर की तरह काम करे। तो ये आप एक स्टोन सील देख रहे हैं, इस स्टोन में, स्टोन सील में यहाँ पर इसको पियर्स करके इसमें एक स्टिक लगा दी जाएगी। अब ये क्या होगा, बीच में से खोखला है तो स्टिक लग गई। अब इसको किसी भी सरफेस के ऊपर जब आप रोल करेंगे मान लीजिए, तो इसमें जो भी निशान है वो निशान यहाँ पर बन जाएगा, ठीक है, और इसको आप प्रिजर्व करके रख सकते हैं, ठीक है। तो इसको पियर्स कर दिया जाता था सेंटर पे और एक स्टिक फिट कर दी जाती थी and rolled over the wet clay, और गीली मिट्टी के ऊपर जब आप चलाएंगे, ये गीली मिट्टी की सरफेस हो गई, तो जो भी पिक्चर्स हैं वो क्रिएट हो जाएंगे और इस तरीके से आप एक इंप्रेशन बना सकते हैं, या मैं कह दूं कि एक रिकॉर्ड मेंटेन हो गया आपके पास, ठीक है। हड़प्पा में क्या होता था, स्टैंप है अलग अलग, जैसे पशुपतिनाथ की सील है तो उसको क्ले में लगाया आपने तो सील आपके पास है। अब वो एक आ, लगी हुई सील का भी एक इंप्रेशन जो है किसी भी वस्तु में बन गया तो वो ऑथेंटिकेट हो गए कि अच्छा ये सील इस पर्सन को बिलोंग करती है और ये जो सामान है, गुड्स है, ये भी इस पर्सन को बिलोंग करता है। हो सकता है उसको एक्सपोर्ट या इंपोर्ट या जो भी करके लाया गया होगा, एक्सपोर्ट ही किया गया होगा, ठीक है, या फिर इंपोर्ट से भी आई होगी तो ऑथेंटिकेट किया गया होगा कि अच्छा ये इनको बिलोंग करता है। तो होपफुली सील का भी आपको समझ में आ गया होगा आपको। तो इस तरीके से हमने बहुत सारे एस्पेक्ट्स आज समझ लिए mesopotamia के। अब यहाँ से एक नया एस्पेक्ट शुरू होता है, life in the city. Mesopotamia के जो लोग हैं वो शहरों में किस तरीके का जीवन रखते थे, किस तरीके से फैमिलीज होती थी, न्यूक्लियर फैमिली या जॉइंट फैमिली, मैरिज कॉन्स्टिट्यूशन, शादी ब्याह का संबंध किस तरीके से एस्टैब्लिश होता था, ये सारे एस्पेक्ट्स यानी पब्लिक लाइफ के कुछ पर्सनल एस्पेक्ट्स, घर किस तरह से बनते थे, ये सारी चीज़ें हम देखेंगे अगले वीडियो सेशन में। तो बने रहिए Magnet Brains के साथ। Thank you.